हाँ बेटा, next is weighing machine. Weighing machine के लिए अगर मैं आ, साफ तौर पे कहूँ तो it is just use to measure the normal force. Weighing machine का काम सिर्फ और सिर्फ normal force को मेजर करना है। वो अलग बात है कि बेटा हमने इसका weighing machine नाम इसलिए रख दिया क्योंकि अक्सर हम इसको यूज किस लिए करते हैं, weight को मेजर करने के लिए। देन अक्सर सिचुएशंस के अंदर weight और नॉर्मल की वैल्यू सेम होती है, इसलिए हम कह देते हैं कि इसे हम weighing machine बोल देते हैं। बट आपको जो बात याद रखनी है वो सिर्फ इतनी सी, इतनी सी याद रखनी है कि weighing machine measures normal force. Weighing machine measures normal force. और normal force जो है बड़ा वो जनरली weight के बराबर होता है, तो ऐसे केस में ये weight को मेजर कर लेता है, ऐसे बोल देता है ना। तो जनरली बड़ा अक्सर normal force is equal to weight. बड़ा हमेशा ऐसा हो ऐसा जरूरी नहीं है, बड़ा अक्सर ऐसा होता है, इसलिए हम कह देते हैं कि इसे weighing machine बोल देते हैं। तो बड़ा weighing machine का सिर्फ और सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है कि ये normal force को मेजर करेगी एंड दैट्स इट. इसके अलावा और कोई बात आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। ठीक है बेटा, जैसे मैं आपसे एक सवाल पूछूं, सवाल ऐसा कि बेटा आपके पास एक लिफ्ट, इस लिफ्ट के अंदर एक weighing machine और इस weighing machine पर एक इंसान है जिसका मास बेटा m है और इसका एक्सेलरेशन बेटा है ऊपर की तरफ a। फेयर इनफ। मैं आपसे पूछ रहा हूं what is reading of weighing machine, what is reading of weighing machine. बेटा weighing machine की रीडिंग क्या है अभी निकालते हैं। इस m मास के ब्लॉक को जरा गौर से देखो बेटा, इस पर कौन से कौन से फोर्स हैं। सबसे पहले ऑफ कोर्स नीचे की तरफ mg, जो weighing machine होगी वो जरूर इस इंसान पर कोई ना कोई नॉर्मल लगा रही होगी ऊपर। जो नॉर्मल इंसान पर ऊपर है बेटा वही नॉर्मल इस weighing machine पर नीचे है। और बेटा मैं आपको बता चुका हूं कि ये जो नॉर्मल है यही आपकी weighing machine की रीडिंग है। तो मुझे नॉर्मल निकालना है। अक्सर नॉर्मल और mg की वैल्यू बराबर होती है क्योंकि इंसान बेटा रेस्ट पे होता है, but in this case you know it very well कि इंसान का एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ a है। लिफ्ट अगर ऊपर की तरफ a से जा रही है तो इंसान का एक्सेलरेशन भी ऊपर की तरफ a है। एक्सेलरेशन ऊपर तो नेट फोर्स भी ऊपर, कितना आप बोलोगे सर n ऊपर mg नीचे, तो ऊपर की तरफ नेट फोर्स आ गया n minus M G, that must be equals to mass into acceleration. So normal की वैल्यू आ गई बेटा that is m into g plus a.
ये बेटा आपके पास रीडिंग आ गई एक तरीके से। वैसे weighing machine जो है बेटा वो रीडिंग न्यूटन में भी दे सकती है और केजी में भी दे सकती है। केजी में रीडिंग देने के लिए क्या करते हैं कि बेटा weighing machine जो है उस जो न्यूटन में रीडिंग आई है उसको जी से डिवाइड कर देती है। तो ये जो रीडिंग होगी बेटा ये तो ऑफ कोर्स न्यूटन में होगी बेटा, तो ऑफ कोर्स न्यूटन में होगी। लेकिन रीडिंग की एक स्टाइल और भी होती है, वो केजी में देने की होती है। उसमें क्या करते हैं कि बेटा ये जो रीडिंग है ना इसको weighing machine खुद ही जी से डिवाइड करके आंसर दे देती है, and that is M into one plus A by G. Newton को अगर बेटा इस तरह से अगर आप जी से डिवाइड करोगे तो ये जो रीडिंग आती है इसे हम केजीएफ कहते हैं। बेटा क्या कहते हैं? केजीएफ, किलोग्राम फोर्स। बेटा क्या बोलोगे इसको? Kilogram force. तो this is your kilogram force. ऐसे याद कर सकते हो बेटा तुम कि जी टाइम्स किलोग्राम फोर्स जो है बेटा वो एक न्यूटन के बराबर होता है। सॉरी बेटा मैंने उल्टा बोल दिया, एक किलोग्राम फोर्स जो है बेटा वो जी न्यूटन के बराबर होता है। ये बेटा ऐसे बोल दूं कि एक किलोग्राम फोर्स जो है बेटा वो दस न्यूटन के बराबर होता है अगर मैं जी की वैल्यू टेन लूं तो। ये बेटा आपका केजीएफ, फेयर इनफ। अब बेटा एक बात और, अगर मैं कहूं कि इसी लिफ्ट का एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ ना होता और नीचे की तरफ होता तो ऐसे केस में what would have been the reading of weighing machine? You could say कि सर एक्सेलरेशन अगर नीचे है तो अगेन नॉर्मल की वैल्यू एमजी के बराबर नहीं है, एक्सेलरेशन अगर नीचे है तो ऑफ कोर्स बेटा नेट फोर्स अब नीचे की तरफ आएगा, एक्सेलरेशन नीचे तो नेट फोर्स नीचे, बेटा नीचे की तरफ कितना फोर्स आपको नजर आ रहा है, तो आप बोलोगे सर एमजी नीचे है नॉर्मल ऊपर है, तो नीचे की तरफ फोर्स नजर आ रहा है एमजी माइनस नॉर्मल, है क्या बेटा? That is mg minus normal. And we could easily say कि नीचे की तरफ mg ऊपर की तरफ नॉर्मल, तो नीचे की तरफ नेट फोर्स आ गया mg minus normal and that must be equals to mass into acceleration. Normal की वैल्यू आ गई है m into जी माइनस ए। ये बड़ा रीडिंग है। अगेन बेटा नॉर्मल mg के बराबर हो, weighing machine की रीडिंग बेटा mg के बराबर हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है, वो बेटा डिपेंड करता है कि जो आपका weighing machine और जो इंसान है वो रेस्ट पे है या मूविंग है। अगर मूविंग है तो इस तरह से बड़ा बड़े आराम से सोच सकते हो। एक बात तो बेटा ये जो रीडिंग आएगी ये ऑफ कोर्स इन न्यूटन है। अगर मैं आपसे कहूँ बेटा मुझे केजीएफ में चाहिए, किलोग्राम फोर्स में चाहिए, तो आपको सर उस केस में रीडिंग आएगी एम बेटा जी से डिवाइड करना वन माइनस ए बाई जी। ये रीडिंग है आपकी in kilogram force, in kilogram force.
समझ गए बेटा? तो इस तरह से बेटा हम बड़े आराम से weighing machine किस तरह से काम आती है बड़ा बड़े आराम से देख सकते हैं। और मेन चीज़ सिर्फ और सिर्फ ये है कि आपके दिमाग में ये सेट होना चाहिए कि weighing machine का काम सिर्फ और सिर्फ normal force को मेजर करना है और उससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो चलिए बेटा एक सवाल करते हैं। अब यार देखो सवाल बेटा बहुत, अब सिर्फ नॉर्मल तो निकालना है तो कोई बहुत बड़ी बात तो बेटा पूछी जा भी नहीं सकती है, नॉर्मल हमें निकालना आता ही है। बट चलिए कुछ सवाल को हल्का सा कॉम्प्लिकेट करने की कोशिश करते हैं तो थोड़ा सा मज़ा भी आएगा। ठीक बेटा, कहानी ऐसी है कि आपके पास ये एक लिफ्ट है, इस लिफ्ट के अंदर बेटा ये आपकी weighing machine, बेटा weighing machine को मैंने ऐसे डब्ल्यू एम लिख दिया है। इसके ऊपर बेटा एक बालक बैठा है ऐसे, बालक का जो मास है बेटा दैट इज सिक्सटी के जी, फेयर इनफ। और लिफ्ट के पास बड़ा वेलोसिटी है v, ऊपर की तरफ बड़ा वेलोसिटी है v। इस लिफ्ट की वेलोसिटी टाइम के साथ वेरी कर रही है और वेलोसिटी और टाइम का जो कर्व है बेटा मुझे दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है। पहले बेटा वेलोसिटी जीरो थी, फिर बढ़ती है बढ़ती है बढ़ती है, 10 मीटर पर सेकंड, सॉरी बेटा 10 सेकंड के अंदर वेलोसिटी बढ़कर 20 मीटर पर सेकंड जाती है। अगले 20 सेकंड्स तक बड़ा वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है और उसके बाद बेटा अगले 5 सेकंड में लिफ्ट की वेलोसिटी जीरो हो जाती है। दिस इज 35। तो बड़ा इतना तो आपको समझ में आएगा, पहले वेलोसिटी बढ़ रही है, फिर कांस्टेंट है, फिर घट रही है, कोई दिक्कत नहीं। बड़ा सवाल ये है, draw reading of weighing machine versus time. Weighing machine की रीडिंग और टाइम के बीच का बड़ा ग्राफ प्लॉट करना है। करते हैं बेटा, सारे के सारे काम को अपन बड़े आराम से बड़ा बांट लेते हैं। पहले बेटा जीरो से लेकर टेन सेकंड्स तक, फिर टेन से लेकर ट्वेंटी सेकंड्स तक, और फिर आखिर में बेटा थर्टी, सॉरी टेन से लेकर थर्टी सेकंड्स तक, फिर आखिर में थर्टी से लेकर फिफ्टी सेकंड्स तक बांट लेते हैं काम को। चलिए बेटा सबसे पहले जीरो से लेकर थर्टी से, सॉरी बेटा जीरो से लेकर टेन सेकंड्स तक, जीरो से लेकर टेन सेकंड्स तक बेटा वेलोसिटी बढ़ती है बढ़ती है बढ़ती है बढ़ती है और ट्वेंटी हो जाती है। वेलोसिटी बढ़ रही है, इसका मतलब जिस तरफ वेलोसिटी है उसी तरफ एक्सेलरेशन है, तो जरूर बेटा शुरुआत में एक्सेलरेशन है ऊपर की तरफ। आप कह भी सकते हो, डायरेक्ट भी कह सकते हो कि सर लीनियरली वेलोसिटी बढ़ रही है तो हर बराबर बराबर टाइम में बराबर बराबर वेलोसिटी बढ़ी है। 10 सेकंड के अंदर 20 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी बढ़ी है तो ऑफ कोर्स एक्सेलरेशन होना चाहिए 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। हर एक सेकंड में 2 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी बढ़ रही है एक तरीके से देखें तो। या फिर ऐसा ऐसा कह सकते हो कि sir acceleration is slope of velocity versus time graph. ये वेलोसिटी वर्सेस टाइम ग्राफ है, इसका स्लोप निकाल लो बेटा, slope is perpendicular upon base, that is 20 upon 10। तो आप कह सकते हो कि acceleration is basically 2 metre per second square. Acceleration ऊपर की तरफ है और 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, तो इस बालक की बेटा एफबीडी बनाओ। सबसे पहले बेटा नीचे की तरफ एम जी, बेटा एम जी आ गया 600 न्यूटन, बेटा जी को मैं 10 ले रहा हूँ। weighing machine ने जरूर बड़ा बालक पर ऊपर की तरफ नॉर्मल लगाया होगा और यही नॉर्मल मुझे निकालना है, क्योंकि जो normal force बालक पर ऊपर है वही normal force weighing machine पर नीचे है, और weighing machine का काम क्या है, उस normal force को मेजर करना। और इस बालक का एक्सेलरेशन जैसा हम जानते हैं बड़ा ऊपर की तरफ है and it is 2 metre per second square. Normal force ऊपर, एक्सेलरेशन ऊपर, एक्सेलरेशन ऊपर तो नेट फोर्स भी ऊपर। आखिर ऊपर की तरफ नेट फोर्स है कितना? आप बोलो sir n minus six hundred. This n minus six hundred should be equal to कितना बड़ा, मास इंटू एक्सेलरेशन। बड़ा नॉर्मल की वैल्यू बड़े आराम से आ गई है 720 न्यूटन। बेटा इसको जी से डिवाइड कर देना, और अगर आप जी से डिवाइड करोगे तो it has turned out to be 72 K G F। बेटा 72 के जी एफ का आप अर्थ समझ गए होंगे कि अगर weighing machine लगा रखी है तो बड़ा weighing machine इस इंसान का मास 60 केजी ने बताकर 72 केजी बताएगी। ऐसा नहीं कि उसका मास बढ़ गया है, बेटा मास नहीं बढ़ा है, normal force बढ़ा है। और हम जानते हैं कि बेटा मास एग्जैक्ट तो तभी बता पाएगी जब बेटा इस लिफ्ट के पास कोई एक्सेलरेशन ना हो। अब तो एक्सेलरेशन है इसलिए एग्जैक्टली मास नहीं बता पा रही, कोई बात नहीं, हमसे बेटा यही पूछा गया। आगे चलिए बेटा 10 से लेकर 30 सेकंड्स तक आइए। 10 से लेकर 30 सेकंड्स तक बेटा आपने नोटिस कर लिया होगा कि जो वेलोसिटी है बेटा वो कांस्टेंट है। वेलोसिटी अगर कांस्टेंट है तो ऑफ कोर्स बेटा आपका एक्सेलरेशन तो जीरो है, और अगर आपका बड़ा एक्सेलरेशन जीरो है तो ऑब्वियस बात है कि इस बालक पर ऊपर की तरफ लगने वाला normal force और नीचे की तरफ लगने वाला 600 न्यूटन, बेटा दोनों का सम जीरो आना चाहिए। दोनों का सम जीरो आना चाहिए मतलब वेक्टर सम जीरो आना चाहिए। तो ऊपर का फोर्स बराबर नीचे का force, so normal force comes out to be 600 newton. या बेटा जी से डिवाइड कर दो बेटा, that comes out to be 60 KGF। तो इसका मतलब बेटा 10 से लेकर 30 सेकंड तक आपका जो normal force है बेटा वो 600 न्यूटन बताएगा, ये बेटा 60 KGF बताएगा। फेयर इनफ। आगे चलते हैं बेटा 30 से लेकर 35 सेकंड तक, बेटा 30 सेकंड से लेकर 35 सेकंड्स तक वेलोसिटी बेटा पहले ऊपर की तरफ 20 थी, बेटा घटते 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 जीरो हो गई। 20 से जीरो होने में 5 सेकंड ले रही है, तो हर एक सेकंड के अंदर 4 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी घट रही है। इसका मतलब एक्सेलरेशन जो है वो 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। Acceleration 4 metre per second square है, इस बात का अर्थ ये बेटा कि एक्सेलरेशन वेलोसिटी की तरफ नहीं बेटा, वेलोसिटी के अपोजिट है। क्यों? क्योंकि वेलोसिटी लगातार घट रही है, वेलोसिटी ऊपर है तो पक्की बात है कि बेटा एक्सेलरेशन आपका नीचे। सो एक्सेलरेशन है अब नीचे की तरफ and that is 4 metres per second square. इसको सोचने का एक तरीका और भी है। अगर आपको एक्सेलरेशन निकालना हो तो टेन ऑफ, सॉरी, इस स्ट्रेट लाइन का स्लोप निकाल लो। आप होगे सर स्लोप तो टेन ऑफ ये वाला एंगल होता है, बेटा टेन ऑफ ये वाला एंगल और टेन ऑफ ये वाला एंगल में सिर्फ और सिर्फ माइनस का अंतर होता है। तो आप कह सकते हो कि एक्सेलरेशन जो होगा बेटा that will be that will be, बात की बात है, पहले टेन थीटा निकाल लेते हैं। टेन थीटा बेटा बोलना टेन थीटा कितना है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। परपेंडिकुलर है 20 metre per second divide by base, बेटा बेस इज 5 सेकेंड्स, तो मेरे पास ये आ गया 4 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर। लेकिन आप कहोगे सर एक्सेलरेशन तो टेन ऑफ ये वाला एंगल होता है, बड़ा बिल्कुल सही बात है। तो एक्सेलरेशन को हम बड़ा 4 नहीं बोलेंगे, बड़ा क्या बोलेंगे, minus four metre per second square. Minus का अर्थ सिर्फ ये है कि एक्सेलरेशन ऊपर नहीं है, एक्सेलरेशन नीचे है। तो मैंने दिखा दिया है कि एक्सेलरेशन नीचे की तरफ 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। सर माइनस भी लगाओ, अरे बेटा माइनस तो सिर्फ और सिर्फ क्या रिप्रेजेंट करता है, डायरेक्शन। आपने बता दिया कि सर माइनस है तो एक्स का मतलब एक्सेलरेशन नीचे। इसके अलावा वापस से एक्सेलरेशन को माइनस लिखने की जरूरत नहीं है। एक्सेलरेशन अगर पॉजिटिव था तो थोड़ा ऊपर था, एक्सेलरेशन अगर नेगेटिव है तो नीचे। तो चलिए बेटा आपके पास ये बालक, इस बालक पर नीचे की तरफ 600 न्यूटन ये नॉर्मल ऊपर और एक्सेलरेशन है नीचे की तरफ 4 metre per second square. Normal ऊपर 600 नीचे, एक्सेलरेशन नीचे की तरफ 4 मीटर पर सेकंड। बड़ा बहुत आसान है। एक्सेलरेशन है नीचे तो नेट फोर्स भी नीचे, नेट फोर्स है नीचे की तरफ कितना बेटा 600 minus normal, that must be equals to mass into acceleration. Normal की वैल्यू आ गई बेटा 360 न्यूटन। बेटा ये न्यूटन ना पसंद हो तो आप कह सकते हो कि sir this is also equals to 36 K G F। मतलब ये जो बालक 60 केजी का है, ये weighing machine बेटा सिर्फ और सिर्फ 36 केजी दिखाएगा। कब से कब तक? 30 से लेकर 35 सेकंड तक। तो चलिए बेटा हमें तो ग्राफ बनाना था, बना देते हैं। सवाल में तो बड़ा ग्राफ बनाने के लिए कहा गया था, तो ग्राफ तो बना देंगे यार। चलिए ग्राफ बनाते हैं कि weighing machine की रीडिंग क्या है। बड़ा इसका ग्राफ छोटा सा है, बना देते हैं। चलिए कोई कहते कि सर मैं रीडिंग न्यूटन में लिखूंगा, बेटा लिख सकते हो, कोई मनाही नहीं है। रीडिंग अगर आपको न्यूटन में चाहिए। और ये time, time is of course in seconds. Zero से लेकर टेन सेकेंड्स तक हमने निकाला कि जो नॉर्मल है वो सात सौ बीस न्यूटन आया, और ऑफ कोर्स यहां से यहां तक एक्सेलरेशन पूरे रास्ते कांस्टेंट है, तो आपका normal force भी कांस्टेंट है, और उस normal force की वैल्यू कितनी आई है, सात सौ बीस न्यूटन। तो बेटा सात सौ बीस न्यूटन कब से कब तक, जीरो से लेकर टेन सेकेंड्स तक। आगे चल बेटा, दस से लेकर तीस सेकंड तक हमने देखा कि एक्सेलरेशन जीरो है और नॉर्मल की जो बेटा वैल्यू है वो शायद छह सौ न्यूटन ही आई है। तो आप कह सकते हो कि थर्टी से लेकर, सॉरी बेटा टेन से लेकर थर्टी सेकंड्स तक छह सौ न्यूटन। आगे चलो बेटा, तीस से लेकर पैंतीस सेकंड तक एक्सेलरेशन कांस्टेंट तो normal force कांस्टेंट, और वो normal force आया कितना बेटा, थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी न्यूटन। ये आपका बेटा थर्टी फाइव, दिस इज बेटा कितना, थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी न्यूटन। देन आप कह सकते हो कि सर weighing machine सर हमने जितनी भी देखी है सर वो न्यूटन में रीडिंग नहीं देती सर, सर वो तो केजी वगैरह में देती है। बेटा केजी वगैरह में अगर आप अगर बनाना चाहो बेटा फिर से बना सकते हो। इस तरफ बेटा केजी या केजीएफ बेटा कुछ भी लिख दो, और इस तरफ बेटा आपका time, time is of course in seconds. तो पहले दस सेकेंड तक बेटा इट विल बी सेवेंटी टू के जी, फिर दस से लेकर तीस सेकंड तक इट विल बी सिक्सटी, और तीस से लेकर पैंतीस तक बेटा, अरे तीस से लेकर बेटा पैंतीस तक थर्टी सिक्स के जी। Fair enough. चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट ये बेटा हमारा, अ, weighing machine. तो आपको weighing machine में कॉन्सेप्चुअल बात सिर्फ और सिर्फ एक ही याद रखनी है, और वो ये है कि weighing machine सिर्फ और सिर्फ normal force मेजर करता है। और ऐसा तो है नहीं कि हमने normal force निकालना आज ही सीखा हो कि हाँ भाई weighing machine पटन है तो normal force निकाल पहली बार निकाल रहे हो। Normal force बेटा हम पहले भी निकालते हैं, तो आज तक बेटा normal force निकालते हैं तो वैसे आज निकालेंगे। बस आज हमने एक नई चीज़ सीख ली कि ना एक यूनिट और होती है बेटा, दैट इज किलोग्राम फोर्स, और उसके लिए जो भी आपकी रीडिंग न्यूटन में आ रही है उसको आप जी से डिवाइड कर दो, टेन से डिवाइड कर दो, तो आप बड़े आराम से उसको के जी एफ वगैरह में लिख सकते हो।
ठीक है ना, है ना। ऐसे ही बेटा weight वगैरह मेजर करने के लिए, मास वगैरह मेजर करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट और है बेटा, that is our spring balance, that is our spring balance. मैं इसके लिए एक ही लाइन बोल देता हूँ बेटा, spring balance of course spring पर बेस्ड है, इट इज बेस्ड ऑन बेटा of course the concept of spring. लेकिन इसमें एक अच्छी बात बेटा यह है कि ना, जैसे weighing machine normal मेजर करेगा बेटा, वैसे Spring balance उसमें टेंशन मेजर करेगा। तो आप कह सकते हो कि of course it is spring based system. दूसरी बात बेटा, दूसरी बात, it measures tension in it. Spring balance में कितनी टेंशन है बेटा उसे मेजर करता है। वो अलग बात है कि बेटा टेंशन अक्सर एमजी के बराबर होती है, इसलिए इसे हम weight या मास वगैरह मेजर करने के काम में ले लेते हैं। बट uh, कुल मिलाकर आपको सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्चुअल इतना सा याद रखना है कि ये मेजर सिर्फ और सिर्फ बेटा क्या करेगा, टेंशन मेजर करेगा। ठीक है, कैसा बेटा आपका Spring balance है सुनिएगा बेटा। ये मान लीजिए कोई फिक्स्ड सीलिंग, इसके साथ बेटा ऐसे एक रेक्टेंगुलर काइंड ऑफ बॉक्स, इसके अंदर अच्छे खासे स्टिफनेस कांस्टेंट या बड़ा अच्छे खासे स्प्रिंग कांस्टेंट की एक स्प्रिंग लगा रखी होगी अंदर ऐसे, और बड़ा ये एक हुक, हुक जो है उसका काम बड़ा यहां से किसी भी चीज को लटकाने का है। जिस भी चीज को बड़ा आप लटका कर बड़ा उसका weight वगैरह मेजर करना चाहते हो बड़ा उसको इस हुक से लटका दो। फेयर इनफ। यहां पर बड़ा ऐसे एक पॉइंटर निकला होगा बड़ा बाहर की तरफ, ऐसे बड़ा पॉइंटर निकला होगा बाहर की तरफ। जो पॉइंटर है उसके बाहर बड़ा यहां पर ऐसे मार्किंग लगी होगी, ऐसे इक्वली स्पेस्ड मार्किंग लगी होगी ऐसे। ठीक है, अब कॉन्सेप्ट बड़ा बहुत ही आसान सा, ये कोई इतना बहुत टफ काम है नहीं। मान लीजिए कि इस हुक के साथ, मान लीजिए इस हुक के साथ मैंने ना कोई एक केजी का ब्लॉक ऐसे टांग दिया, एक केजी का ब्लॉक टांग दिया तो नीचे की तरफ एमजी, ऑफ कोर्स बेटा उस एमजी को बैलेंस करने के लिए स्प्रिंग के अंदर कोई ना कोई एक्सपेंशन आएगा, that is equals to K X. अब ऐसे में इस एक केजी ब्लॉक को एमजी को बैलेंस करने के लिए इस स्प्रिंग में कुछ ना कुछ एक्सपेंशन होगा, और ये जो आपका बड़ा ये पॉइंटर बाहर निकला हुआ है, ये हल्का सा नीचे हो जाएगा। मान लीजिए कि ये पॉइंटर बड़ा चलते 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 यहां पर आ गया, तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि इतना extension into K should be equal to M G. Fair enough. अब मुझे पता लग गया कि एक की जो एक केजी का जो ब्लॉक है उसे टांगने से ये वाला पॉइंटर चलते चलते यहां आ जाएगा। तो मैंने यहां पर तो लिख दिया जीरो केजी, इस पॉइंट के जस्ट सामने बेटा लिख दिया वन केजी। अब मैं इतना समझ गया कि अगर मैं यहां पर दो केजी लगा दूंगा तो ऑफकोर्स एम जी डबल हो जाएगा, एम जी डबल तो टेंशन डबल, टेंशन डबल तो स्प्रिंग में एक्सटेंशन डबल, और एक्सटेंशन डबल तो इसका मतलब ये जो पॉइंटर है ये चलते चलते ऑफकोर्स यहाँ आ जाएगा। मैं बेटा यहाँ पर टू के जी लिख दूंगा। अगर मैंने यहाँ पर थ्री के जी लगा दिया then, then I know it very well कि एक के जी के मुकाबले आपने तीन गुना मास लगा दिया। बेटा तीन गुना मास लगा दिया तो ऑफकोर्स टेंशन तीन गुना, टेंशन तीन गुना तो एक्सटेंशन तीन गुना, एक्सटेंशन तीन गुना तो ये जो पॉइंटर है बेटा, ये जो, जो स्प्रिंग है उसमें तीन गुना एक्सटेंशन आएगा, तो ये वाला बड़ा पॉइंटर चलते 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 यहाँ आ जाएगा। बेटा इसके आगे मैं तीन लिख दूंगा, ऐसे बेटा मैं इसके आगे चार, इसके आगे पाँच, इसके आगे छः, इसके आगे सात, ऐसे लिख दूंगा। हम पॉइंटों में लिख सकते हैं, बड़ा इक्वली स्पेस्ड पॉइंटों में लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो ये तरीका है बेटा किसी भी वेट को मेजर करने का। ये है हमारा एक बेसिक Spring balance. मैंने बेटा सिर्फ one two three four five six seven eight nine ऐसे लिख दिया। आप बेटा अगेन जो बीच वाला स्पेस है उसको ऐसे टेन पार्ट्स में डिवाइड कर लो, फिर आप उसको one point one, one point two, one point three ऐसे करते करते कर सकते हो। तो आप बड़े आराम से बड़ा इस तरह का निपटा सकते हो। इसमें हमने किस फंडे को यूज़ किया, तो आप बोलो सर इसी फंडे को आपने यूज़ किया कि tension is equals to K X, जितना ज़्यादा टेंशन उतना ज़्यादा एक्स, ये दोनों लीनियरली प्रोपोर्शनल रहेंगे। तो जीरो से वन के जी का अगर स्पेसिंग पता लग गई थोड़ा वही स्पेसिंग बड़ा आगे लगातार बढ़ाते जाएंगे। पॉइंटों में अगर मेजर करने हो तो जीरो से लेकर एक के बीच बड़ा अगेन टेन पार्ट्स में डिवाइड करके point one, point two, point three ऐसे कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये बड़ा अपने पास सारा का सारा Spring balance का फंडा है। लेकिन आपको बेटा सिर्फ और सिर्फ इतना से याद रखना है कि Spring balance क्या करेगा। Spring balance सिर्फ और सिर्फ वेट मेजर करेगा और कुछ नहीं। Spring balance का काम ही बेटा सिर्फ और सिर्फ वेट मेजर करना है, बाकी सब तो बेटा हो ही जाएगा। वेट मेजर करना है कब? जब बेटा टेंशन की वैल्यू एम जी के बराबर हो। क्या हमेशा बेटा टेंशन एम जी के बराबर हो ऐसा जरूरी है क्या? आप लोग नहीं सर, कोई जरूरी नहीं है। कभी सर टेंशन एम जी के बराबर हो भी सकता है, कभी कभी नहीं भी हो सकता। वो हम देख लेंगे बेटा कब कब नहीं हो सकता, हम उस चीज़ को बड़ा आराम से निपट सकते हैं। चलिए बेटा, लेकिन इसका मेन काम जो है वो वेट मेजर करना है। बट ठीक है बेटा, वेट एम जी के बराबर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, मैं आपको करके दिखा चुका हूँ ये बात है ना। चलिए, ये बेटा अपना Spring balance है। अब यार जैसे Spring balance, जैसे सवाल अपन ने, अ, weighing machine वाले किए थे, बेटा वही सवाल हम अगेन, अ, Spring balance के भी कर सकते हैं। बट, अ, मैं सोच रहा हूँ कि यार एक बढ़िया सवाल ही करते हैं यार, वो तो तुम खुद ही कर लोगे कि हाँ सर Spring balance से कोई इंसान जुड़ा हुआ है वगैरह वगैरह, उसका वेट कितना है। तो जैसे नॉर्मल वाले सवाल थे, weighing machine वाले सवाल थे, वही सवाल बेटा वापस से करा कर मैं आपको बोर नहीं करूंगा, मैं आपको एक बढ़िया सा सवाल कराऊंगा, अच्छा सा, है ना, मजा आएगा आपको, है ना, वो करते हैं अपन तो।
चलिए बेटा, सवाल ऐसा है बेटा, सवाल ऐसा है कि ये बड़ा एक लिफ्ट, इस लिफ्ट के अंदर बड़ा एक weighing machine, इस weighing machine के ऊपर बड़ा एक बालक बैठा है, ठीक है, इसके ऊपर बड़ा एक Spring balance भी है, ये बड़ा Spring balance है ऐसे, ये बड़ा इसका हुक। यार अपन ने बालक को है ना इस Spring balance से ही बांध रखा है, ठीक है, थोड़ा पेनफुल हो गया बट ठीक है बेटा, सवाल के लिए अपन ने ये भी कर दिया। ऐसे बड़ा बालक को अपन ने ऐसे weighing machine से ही बांध रखा है और बड़ा ऐसे weighing machine से के ऊपर खड़ा कर रखा है और बड़ा उस Spring balance से भी इसको अपन ने ऐसे बांध रखा है। ये बालक है बेटा, ठीक है। इस लिफ्ट का एक्सेलरेशन बेटा ऊपर की तरफ है। बालक का जो मास है बेटा वो हमें गिवन है कि इट इज 50 केजी, बेटा 50 केजी, ठीक है। सवाल है बेटा, मतलब सिचुएशन है, reading of weighing machine is 40 KG. आप समझ गए बेटा 40 केजी कैसे? 40 केजी मतलब 40 केजी एफ। फोर्स की वैल्यू तो पक्की बात है कि 400 न्यूटन है, वो तो बेटा केजी तो लिखने की स्टाइल हो गई एक तरीके से, जी से डिवाइड करने के बाद। और उसी तरह से बेटा रीडिंग ऑफ Spring balance, बेटा जो Spring balance है इसकी रीडिंग भी बेटा मुझे दे रखी है, एंड लेट्स से बेटा मुझे इसकी रीडिंग दे रखी है 20 केजी। बेटा 20 केजी का मतलब 20 किलोग्राम फोर्स या फिर बेटा 200 न्यूटन। बड़ा सवाल है, बड़ा सवाल के बहुत सारे पार्ट होंगे। फाइंड एक्सेलरेशन ऑफ लिफ्ट, बेटा लिफ्ट का एक्सेलरेशन निकालो। तो चलिए करते हैं बेटा, कोई बहुत बड़ा टास्क बेटा ये है नहीं, हम बड़े आराम से इस काम को निपटा सकते हैं। ये जो 50 केजी का बालक है इस पर कौन से कौन से फोर्स है? सबसे पहले नीचे की तरफ एमजी, बेटा एमजी आ गया 500 न्यूटन, ठीक है। इस weighing machine ने जरूर बड़ा कोई ना कोई ऊपर की तरफ बालक पर normal force लगाया होगा, बड़ा उस normal force में एक बार मैं एन लिख रहा हूं, बड़ा फिर इसे न्यूटन लिखता हूं।
इसी तरह से Spring balance ने बेटा इस बालक को जरूर किसी न किसी फोर्स से ऊपर की तरफ खींचा होगा। बेटा Spring balance ने जिस फोर्स से इस बालक को ऊपर की तरफ खींचा होगा उसको मैंने टेंशन बोल दिया। ये टेंशन सवाल के अंदर मुझे दे रखी है कि ये 200 न्यूटन है और ये normal force जो weighing machine में लगाया ये हमें दे रखा है कि बेटा 400 न्यूटन है और इस बालक का बेटा एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ वही होगा जो लिफ्ट का होगा। ठीक है, बहुत आसान। एक्सेलरेशन ऊपर दिखा रखा है तो नेट फोर्स बेटा किधर आना चाहिए, ऊपर। ऊपर की तरफ नेट फोर्स नजर आ गया, 200 ऊपर 400 ऊपर, ऊपर की तरफ फोर्स है 200 प्लस 400 माइनस नीचे की तरफ, बेटा नीचे की तरफ कितना 500। This is the net force and this net force must be equals to mass into acceleration. कितना मास बेटा इसका 50। This is the net force is equals to mass into acceleration. 200 और 400 बेटा कितना हो गया 600, 600 में से 500 बेटा कितना बचा 100, तो 100 शुड बी इक्वल टू बेटा 50 इंटू ए। बेटा एक्सेलरेशन की वैल्यू कितने बेटा प्यार से आ गई है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो एक्सेलरेशन आ गया बेटा ऊपर की तरफ 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है बेटा, और मुझे ऐसा लगता है कि बेटा ये वाली बात आपने भी सोच रहे हो कि खास आपको टफ नहीं लगा होगा, बट मैं थोड़ा सा अब टफ करना चाहता हूँ, मैं थोड़ा सिचुएशन को और आगे ले जाना चाह रहा हूँ कि यार सिचुएशन को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि यार अपन इसमें क्या कर सकते हैं, है कि नहीं। तो जैसे बेटा अपन ने क्या किया कि हमने अभी देखा कि लिफ्ट का एक्सेलरेशन 2 है, बेटा बालक का मास 50 है, तो ऊपर की तरफ नेट फोर्स है 100 न्यूटन। वो 100 न्यूटन कैसे आया आप समझ गए? वो 100 न्यूटन ऐसे आया कि weighing machine ने लगा दिया 400, तो टेंशन ने लगा दिया 200, बेटा कितना हो गया 600, 600 ऊपर एम जी बेटा 500 नीचे, 600 ऊपर 500 नीचे, नेट फोर्स आ गया ऊपर की तरफ 100 एंड नेट फोर्स 100 है, मास है बेटा 50, एक्सेलरेशन है ऊपर की तरफ 2, सारा मामला सेट हो गया। अब मैं तुमसे एक बात जानना चाह रहा हूं, मैं तुमसे पूछ रहा हूं कि अगर मैं इस एक्सेलरेशन को बेटा 2 से बढ़ाकर 3 कर दूं तो क्या होगा? सुनना बेटा, मैं जवाब दे रहा हूं, है ना, हालांकि आपको सोचना चाहिए बट ठीक है बेटा मैं बता रहा हूं। अगर मैंने ऊपर की तरफ एक्सेलरेशन 2 से बढ़ाकर 3 कर दिया तो ऑफ कोर्स अब ऊपर की तरफ इस बालक पर जो नेट फोर्स है वो 50 इंटू टू नहीं है बल्कि 50 इंटू थ्री वन फिफ्टी हो गया है। तो ऊपर की तरफ नेट फोर्स अब 100 नहीं है 150 है।
ऊपर की तरफ अगर नेट फोर्स 150 है तो इस बात का यह अर्थ हो गया कि जरूर ऊपर की तरफ लगने वाले फोर्स बढ़ गए होंगे। भाई mg पर तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, mg तो 500 रहेगा, तो जरूर ऊपर की तरफ लगने वाले फोर्स बढ़ गए होंगे। कौन कौन? टेंशन, नॉर्मल, इनमें कोई ना कोई चेंज आया होगा। और चेंज आया भी कितना होगा? पक्की बात है कि 50 न्यूटन के बराबर चेंज आया होगा, क्योंकि पहले ऊपर की तरफ जो नेट फोर्स था बड़ा वो 100 न्यूटन था, अब तो जो ऊपर की तरफ फोर्स चाहिए 150 न्यूटन। 150 न्यूटन अगर आपको ऊपर की तरफ फोर्स चाहिए तो ऑफ कोर्स आपको 50 न्यूटन एक्स्ट्रा फोर्स चाहिए। वो 50 न्यूटन एक्स्ट्रा फोर्स किसके कारण आएगा, ये मेरा सवाल आपसे। ऊपर की तरफ 50 न्यूटन फोर्स बढ़ना चाहिए, उस फोर्स को बढ़ाने के तीन तरीके हैं, सुनना बेटा। एक कि normal force जो है वो 50 न्यूटन बढ़ जाए, ये पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन टेंशन 50 न्यूटन बढ़ जाए, ये दूसरा ऑप्शन। और तीसरा कि थोड़ा नॉर्मल बढ़ जाए और थोड़ी टेंशन बढ़ जाए, थोड़ा नॉर्मल बढ़ जाए और थोड़ा बड़ा आपके इस Spring balance की टेंशन बढ़ जाए। बताओ कौन सा सही रहेगा? सवाल समझ गए मेरा? मेरा सवाल यह है कि अगर मैं इस लिफ्ट का एक्सेलरेशन 2 से बढ़ाकर 3 कर दूं तो ऊपर की तरफ नेट फोर्स 100 नहीं 150 चाहिए, तो इसका मतलब ऊपर की तरफ जो फोर्स लग रहा है वो मुझे 50 बढ़ाना पड़ेगा, mg तो उतना ही रहेगा। तो ऊपर की तरफ 50 बढ़ाने के तीन रास्ते हैं, कौन से कौन से रास्ते? इसको 50 बढ़ा दो, इसको 50 बढ़ा दो, या इन दोनों के सम को 50 बढ़ा दो। मतलब थोड़ा ये बढ़ गया, थोड़ा ये बढ़ गया, अरे भाई थोड़ा ये बढ़ गया, थोड़ा ये बढ़ गया, तो कितना कितना बढ़ गया, 25 25 बढ़ा, या 30 20 बढ़ा, या 20 30 बढ़ा, या 10 40 बढ़ा, पता नहीं कैसे बढ़ा। ये मेरा सवाल है तुमसे कि बड़ा बताओ क्या होगा, सोचो, सोच लिया? चलो मैं जवाब दे रहा हूं। अगर मैंने ऊपर की तरफ एक्सेलरेशन बढ़ा दिया तो उस एक्सेलरेशन को बढ़ाने की जिम्मेदारी टेंशन की तो बिल्कुल नहीं है। सर ऐसा क्यों? बेटा ये टेंशन जो है ना, ये तो Spring balance के कारण आई है, और Spring balance के अंदर कोई बहुत हाई फाई तामझाम थोड़ी है, स्प्रिंग लगी हुई है, उस स्प्रिंग में कोई ना कोई एक्सटेंशन है। अब अगर इस लिफ्ट का एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ बढ़ भी गया तब भी बालक के पैर जहां थे वहीं है, मतलब लिफ्ट के रेस्पेक्ट में अगर देखें तो बालक का सर जहां था वहीं है। अगर बालक के पैर वहीं के वहीं है, बालक का सर अगर वहां का वहीं है, तो आपकी हुक भी वहीं के वहीं है। आपकी हुक तो मूव ही नहीं की, ना तो आपकी हुक नीचे आई ना ऊपर गई, तो इसका मतलब के एक्स तो चेंज ही नहीं हुआ। और अगर के एक्स चेंज नहीं हुआ तो ऑफकोर्स आपकी जो स्प्रिंग है उसमें टेंशन चेंज नहीं हुआ, स्प्रिंग में टेंशन चेंज नहीं हुआ, इसका मतलब आपके Spring balance की रीडिंग में किसी प्रकार का कोई फर्क नहीं आएगा।
भाई Spring balance की रीडिंग चेंज करने के लिए तो स्प्रिंग का एक्सटेंशन बढ़ना घटना चाहिए ना, और उसको बढ़ने घटने के लिए हुक का मूव करना जरूरी है। और हम जानते हैं कि बेटा हुक तो मूव ही नहीं कर रही है, भले ही लिफ्ट का एक्सेलरेशन हो, भले ही बढ़ गया हो, लेकिन बालक के पैर तो बड़ा यही है, क्योंकि normal force जीरो तो हुआ नहीं है, बालक का सर भी यही है तो हुक भी वही है, और अगर हुक वही है तो टेंशन तो चेंज हुई नहीं, और अगर टेंशन चेंज नहीं हुई इट मीन्स दैट बेटा उस 50 न्यूटन को किसने बढ़ाया है, सिर्फ किसकी जिम्मेदारी बेटा, normal force की जिम्मेदारी। तो चलिए बेटा मेरा अगला सवाल आपसे बेटा ये है, आपने बेटा ठीक है पहले वाला काम तो निपटा लिया, अब बेटा दूसरा, दूसरा सवाल पूछ रहा हूं आपसे। Find reading of weighing machine and spring balance if acceleration of lift is 3 meter per second square vertically upwards। तो देखते हैं बेटा, अगर इस बालक को देखें बेटा, लिफ्ट का एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ 3, तो बालक का एक्सेलरेशन भी 3। कौन से कौन से फोर्स हैं? तो आप बोलोगे सर ऊपर की तरफ टेंशन है, ये स्प्रिंग की बड़ा टेंशन है के एक्स, के बड़ा जरूर इस Spring balance की स्प्रिंग का स्टिफनेस कांस्टेंट या स्प्रिंग कांस्टेंट होगा, एक्स बड़ा कोई ना कोई उसका एक्सटेंशन होगा। जरूर बेटा नीचे वाले सरफेस ने कोई ना कोई नॉर्मल लगाया होगा ऊपर की तरफ, इस पर बेटा लग रहा होगा नीचे की तरफ एम जी, बेटा वो आपका 500 न्यूटन है। ये 50 केजी का बालक है और इसका एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। यहां पर जो कॉन्सेप्ट था वो तो सिर्फ और सिर्फ एक ही था, और वो कॉन्सेप्ट क्या था कि टेंशन की जो वैल्यू है बेटा ये अनचेंज्ड रहेगी। टेंशन चेंज करने के लिए स्प्रिंग के एक्सटेंशन या कंप्रेशन को चेंज करना होता है, और स्प्रिंग के एक्सटेंशन या कंप्रेशन को चेंज करने के लिए हुक का ऊपर नीचे जाना जरूरी है। बेटा हुक का ऊपर नीचे जाने के लिए बेटा इस बालक के पैर अगर weighing machine से उठ जाएं तो अलग बात है, weighing machine से पैर थोड़ा उठ नहीं रहे क्योंकि normal force तो जीरो ही नहीं हुआ, पैर उठने के लिए तो normal force का जीरो होना जरूरी है। तो बेटा ठीक है पैर तो उठ नहीं रहे, थोड़ा ऑफकोर्स बाकी हुक तो बड़ा जहां थी वहीं रहेगी। तो आप कहोगे सर टेंशन तो वही रहेगी, दैट इज 200 न्यूटन। अब बेटा सिर्फ और सिर्फ छोटा सा काम है, ऊपर की तरफ नॉर्मल है प्लस ऊपर की तरफ 200 न्यूटन है माइनस नीचे की तरफ 500 है, and this is the net force vertically upwards and that must be equals to mass into acceleration, that is equals to 50 into 3। Normal की वैल्यू आ गई बेटा 150 प्लस 300, आई थिंक बेटा आंसर कम्स आउट टू बी 450 न्यूटन या बेटा 45 kgf। जैसे बोलना पसंद करो वैसे बोलना।
I hope you get the point. बेटा ये हमारा आंसर। तो कॉन्सेप्ट बेटा सिर्फ और सिर्फ एक था कि ऊपर की तरफ बेटा एक्सेलरेशन बढ़ाने से आपका सिर्फ और सिर्फ, अ, normal force पर ही चेंज आएगा, बेटा Spring balance पे चेंज नहीं आएगा। Spring balance पे चेंज आने के लिए हुक का मूव करना जरूरी है, और हुक के मूव करने के लिए बेटा इस बालक के पैर उठने जरूरी हैं। बेटा पैर कब उठेंगे? जब normal force जीरो होगा। बेटा अभी तो normal force जीरो होना तो बहुत दूर की बात है, बल्कि normal force तो बढ़ गया है, है कि नहीं? तो ऐसे केस में आपका आंसर ये है। हमने बेटा इस 45 न्यूटन को हमने डायरेक्ट भी सोच लिया था, सॉरी बेटा 450 न्यूटन को हम डायरेक्ट भी सोच लिया था। हमने कहा था कि ऊपर की तरफ 50 न्यूटन फोर्स बढ़ाना है, तो कौन बढ़ाएगा? तो आपने कहा कि सर normal force बढ़ाएगा। तो अपन ने इस बात को डायरेक्ट भी डिस्कस कर लिया था। बढ़िया है। अगर मैं कहूं कि मुझे ऊपर की तरफ एक्सेलरेशन 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर करना है लिफ्ट का, तो आप बोलोगे सर इसका मतलब अब आपको 50 न्यूटन फोर्स और बढ़ाना है, स्प्रिंग फोर्स तो बढ़ेगा नहीं, कौन बढ़ेगा बेटा? तो आप बोलोगे सर अब बढ़ेगा आपका फिर से नॉर्मल, और नॉर्मल बेटा बढ़कर कितना हो जाएगा? 450 के बजाय कितना हो जाएगा? 500 न्यूटन हो जाएगा। बड़े आराम से बड़ा वाला काम कर सकते हैं अपन। तो इस तरह का कोई सवाल आए थोड़ा उसे आप बड़े आराम से मैनेज कर सकते हो। ये अच्छा कॉन्सेप्ट है, मेरी ऐसी एक्सपेक्टेशन है कि यार कभी ना कभी हो सकता है कि IIT advanced वाले इस तरह के कॉन्सेप्ट पर कोई ना कोई कॉम्प्रिहेंशन टाइप पूछ भी ले, ठीक है। हालांकि न्यूटन्स लॉ से बड़ा कभी इतना ऐसे कॉम्प्रिहेंशन टाइप का सवाल नहीं आया, बट इतना कभी इंपॉर्टेंट रहा नहीं Newtons law of motion कि उसका कॉम्प्रिहेंशन ही पूछ ले, इतना बड़ा टॉपिक भी नहीं रहा, बट हो सकता है कभी बेटा इस तरह का सवाल आपसे पूछ ले। तो कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा। तो एडवांस में अगर इस तरह कभी कोई सवाल आता है तो you must be able to do it, ठीक है। आगे चलते हैं बेटा। Next is Newton's law on system. किसी भी system पर बड़ा न्यूटन्स लॉ कैसे लगाएंगे देखिएगा यार। बड़ा system पर न्यूटन्स लॉ लगाना बड़ा कोई ऐसे बहुत बड़ा टास्क नहीं है, छोटा सा काम है। हालांकि हमने कभी ना कभी बेटा बातों ही बातों में system पर न्यूटन्स लॉ लगाया भी है कि एक ब्लॉक पर न्यूटन्स लॉ लगा के दो ब्लॉक पर एक साथ लगा दिया, और हम जब भी बेटा दो ब्लॉक पर साथ में न्यूटन्स लॉ ऑफ motion लगाया करते थे तो उन दोनों ब्लॉक के बीच का जो इंटरनल फोर्स था ना वो हमेशा बेटा क्या हो जाया करता था, कैंसिल आउट। तो चलिए बेटा इसी बात को अब थ्योरी बनाकर सॉरी कहानी बनाते हैं और बढ़िया से बनाते हैं इत्मीनान से, और अपन टफ टफ सवाल निपटाते हैं, मजा आएगा, ठीक है। तो चलो हो जाओ शुरू। सुनिए बेटा, Newton's law on system. बेटा मान लीजिए कि ये कोई system है, इसके अंदर खूब सारे पार्टिकल्स हैं, M one, M two, M three, M four, ऐसे करते करते एन पार्टिकल्स हैं, एम वन, ऐसे बड़ा खूब सारे पार्टिकल्स हैं। ये system है। मुझे इस system पर बड़ा फोर्सेस देखने हैं, अभी देखते हैं। एम वन पर जो फोर्स है उसको मैंने एफ वन लिख दिया है, ठीक है ना। This F one is net force on M one. इस एफ वन के अंदर सारे फोर्स आ गए। इस एम वन पर एम टू ने, एम थ्री ने, एम फोर ने, एम फाइव ने, एम सिक्स ने और एन, एनथ पार्टिकल ने जो फोर्स लगाया वो भी आ गए। साथ ही बेटा इस system के बाहर जो पार्टिकल्स है ना उन्होंने इस पर कितना फोर्स लगाया वो भी आ गए। और सारे के सारे forces must be equals to mass into acceleration of particle one. Sorry बेटा, एम वन ए वन। इसी तरह से एम टू पर लिखूं तो एम टू पर जो फोर्स है नेट बेटा मैंने उसको एफ टू लिख दिया है। एफ टू के अंदर अगेन बेटा सारे फोर्स आ गया। इस पर इसने कितना लगाया, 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 साथ ही साथ जो बाहर के फोर्स हैं उन्होंने कितना लगाया वो सारे आ गए। And net force must be equals to इसका मास इनटू इसका एक्सेलरेशन। ऐसे बेटा जो एनथ पार्टिकल है उस पर जो फोर्स है मैं उसको बड़े आराम से लिख सकता हूं कि पहली बात तो एनथ पार्टिकल पर फोर्स है नेट, इसका अर्थ क्या है, तो system के अंदर जो बाकी एन माइनस वन पार्टिकल्स हैं उन्होंने कितना फोर्स लगाया वो, प्लस system के बाहर भी तो बड़ा कुछ पार्टिकल्स रहे होंगे उन्होंने कितना फोर्स लगाया वो, सबका सम बड़ा ये एफ एन है। And it must be equals to of course mass of nth particle, acceleration of nth particle. इन सबको ऐड करो बेटा। अगर मैं ऐड करता हूं तो मेरे पास एल एच एस आएगा F one vector plus F two vector plus F three vector plus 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 F N vector must be equal to क्या बेटा, M one A one plus M two A two plus M three A three and so on plus M N A. ऐसे बड़ा जोड़ था। तुम कहोगे सर बहुत ही ट्रिवियल ट्रिवियल सी बातें लिख रखी है आपने, बहुत ही आसान आसान सी बातें लिख रखी है। हाँ बेटा बिल्कुल, मैंने ऐसा कब कहा बेटा बहुत ही हाई फाई बातें लिख रहा हूँ, ठीक है। ये F one, F two, F three बेटा इन सब का जो समेशन आएगा बेटा that is of course net force, net force, net force. तो इट ऑब्वियसली मींस इन सब का जो आएगा बेटा that is net force, that is equals to M one A one plus M two A two up to M N A. बेटा मैंने इसकी जगह नेट फोर्स लिख दिया पूरे system पर। अब नेट फोर्स जब बेटा system पे लिखा, इसका मतलब इस पर फोर्स, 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 सब पर फोर्सेस का वेक्टर सम। लेकिन जरा नेट फोर्स में एक चीज नोटिस करना कि जब तूने एफ वन लिखा ना बेटा, तो उस एफ वन के अंदर वो वाला फोर्स भी है जो एम टू ने एम वन पर लगाया। इसी तरह से जब तूने एफ टू लिखा ना, तो इस एफ टू के अंदर वो वाला फोर्स भी है एम टू पर जो एम वन ने लगाया। जब तू इन दोनों को जोड़ेगा तो तू जानता है कि बेटा ये वाला जो टर्म है ना, इसका मैग्नीट्यूड सेम है और डायरेक्शन अपोजिट है, तो ये वाला फोर्स तो पेयर बनाकर कैंसिल हो जाएगा।
समझ रहे हो इस बात को? जैसे मैं फिर से एग्जांपल देता हूं, जब तूने ये F1 लिखा ना, उसके अंदर बेटा वो वाला फोर्स भी है जो थर्ड पार्टिकल ने फर्स्ट पार्टिकल पर फोर्स लगाया। जब तूने F3 लिखा, इसके अंदर वो वाली टर्म भी है जो M3 वाले पार्टिकल पर पहले वाले पार्टिकल ने फोर्स लगाया। जब तो F1 और F3 को जोड़ेगा तो ये वाला फोर्स तो बेटा मैग्नीट्यूड में सेम और बाय न्यूटन्स थर्ड लॉ डायरेक्शन में अपोजिट, तो जोड़ेगा तो बेटा हमेशा क्या हो जाएगा, कैंसिल। इसी तरीके से जब तूने F1 लिखा तो इस F1 के अंदर जितने भी फोर्स थे उसमें वो वाला फोर्स भी रहा होगा जो nth पार्टिकल ने फर्स्ट पार्टिकल पर फोर्स लगाया होगा। और जब तूने F1 लिखा तो उस F1 के अंदर भी वो वाली टर्म होगी जो बड़ा nth पार्टिकल पर पहले वाले पार्टिकल ने फोर्स लगाया। जब तूने दोनों को जोड़ा तो ऑफकोर्स ये वाला जो फोर्स है मैग्नीट्यूड में सेम और डायरेक्शन में अपोजिट क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इन सारे के सारे फोर्सेस को अगर मैं ऐड करूंगा तो इन एन पार्टिकल्स ने आपस में एक दूसरे पर जितने भी फोर्स लगाए ये तो सारे के सारे पेयर बनाकर कैंसिल आउट हो जाएंगे। और अगर कैंसिल आउट हो जाएंगे तो इस नेट फोर्स के अंदर मैं ऐसा कह सकता हूं कि this net force is basically internal force plus external force. Internal forces तो सारे के सारे बेटा पेयर बनाकर जीरो हो जाएंगे और नेट फोर्स में सिर्फ और सिर्फ बेटा क्या बचेगा, एक्सटर्नल फोर्स। और आप कह सकते हो कि फाइनली मेरे पास आएगा F external is equals to M one A one plus M two A two plus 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 M one A N. तो हमारे पास बेटा जो फाइनल रिजल्ट निकल कर समझ में सामने आया बेटा वो है कि external force is always equals to M one A one plus M two A two plus M three A three and so on. तो एक्सटर्नल फोर्स है ना बड़ा, उसको आप बड़े आराम से इस तरह से लिख सकते हैं। ये बेटा अपना एक्सटर्नल फोर्स ऐसे लिख सकते हैं। सर मैंने गलती से इंटरनल लिख दिया तो, मतलब एक्सटर्नल के साथ साथ इंटरनल लिख दिया तो कोई दिक्कत नहीं, लिख दो। अगर तूने गलती से बेटा इंटरनल फोर्सेस भी लिख दिए तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इंटरनल फोर्सेस बेटा वैसे ही तो गलती यहां भी करेगा यहां भी करेगा, अगेन बेटा जोड़ेगा तो क्या आ जाएगा, कैंसिल। तो इंटरनल फोर्सेस अगर आपने लिख भी दिए तो बेटा वो आपको नजर आ जाएंगे कि हाँ यार ये तो कैंसिल आउट कर रहे हैं, तो आखिर में सिर्फ और सिर्फ आपके एक्सटर्नल फोर्सेस ही बचेंगे। मैं एक बात और बोलूंगा बेटा, ये वाली बात मैंने जब Newton's law on motion बिल्कुल शुरुआत में बोला था बेटा तब भी कहा था कि ये वेक्टर फॉर्म में है, तो जिस तरफ फोर्स है उसी तरफ के एक्सेलरेशन की बात चल रही है। इस कारण से बेटा मैं ऐसा कह सकता हूं कि हो सकता है बेटा मैं कभी ऐसे बोल दूं कि external force along horizontal direction is always equals to mass of पहला पार्टिकल इनटू उसका एक्सेलरेशन अलोंग हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, दूसरे का मास मल्टीप्लाइड बाय दूसरे का एक्सेलरेशन अलोंग हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, तीसरे का मास मल्टीप्लाइड बाय तीसरे का एक्सेलरेशन अलोंग हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन।
ठीक है ना। अगर मान लो कभी मुझे कह दूं बेटा मुझे एक्सटर्नल फोर्स लिखना वर्टिकल डायरेक्शन में, अगर आपने तय कर लिया कि आपको सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल डायरेक्शन के फोर्सेस ही लिखने हैं, तो ऑफ कोर्स आप एक्सेलरेशन में सिर्फ और सिर्फ कौन से लिखोगे, वर्टिकल वन लिखोगे। आप कहोगे sir it can be written as M one A one V plus M two A two V plus M three A three V plus plus plus. बड़ा मान लो कल आप कह दो कि सर मैं तो है ना इंक्लाइन प्लेन के along Newton's laws of motion लगाना चाहता हूं, तो F external along incline plane should be equal to M one A one. बड़ा फोर्स अगर इंक्लाइन प्लेन के अलोंग है तो पहले वाले पार्टिकल का एक्सेलरेशन भी किस तरफ होना चाहिए, इंक्लाइन प्लेन के अलोंग। एम टू ए टू, बड़ा दूसरे वाले पार्टिकल का पूरा एक्सेलरेशन नहीं, सिर्फ और सिर्फ इंक्लाइन प्लेन के along acceleration plus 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 M three A three, acceleration सिर्फ और सिर्फ किस तरफ, इंक्लाइन प्लेन के अलोंग। तो मेरे कहने का बड़ा अर्थ सिर्फ वही है जो मैंने पहले बेटा Newton's law on motion में भी आप लोगों को कहा था कि जिस तरफ आप फोर्स लिख रहे हो ना, सिर्फ और सिर्फ उसी तरफ का ही आप एक्सेलरेशन लगाओ, बाकी बेटा Newton's law of motion on system की कहानी है तो इतनी सी। हम ऑफ कोर्स इस पर सवाल बड़ा टफ टफ कर सकते हैं, पचास तरह की बातें कर सकते हैं, बट थ्योरी इतनी है, थ्योरी इतनी है। हम आ, सोचने समझने अपने दिमाग को बढ़ाने के लिए ऑफ कोर्स बड़ा है ना हर तरह की पंचायत करने की अपन कोशिश करेंगे, बट आ, कहानी इतनी है, जो होना होगा वो इससे होगा, बाकी बेटा ठीक है अपन सब मैनेज करना जानते हैं, अपन से बात बन जाएगी यार। तो चलिए बेटा मैं शुरुआत बड़ा एक आसान सवाल से करता हूं जिससे आपको आइडिया लग जाए कि एग्जैक्टली मुझे Newton's law on motion लगाना कैसे, ठीक है। तो चलिए बेटा एक छोटा सा आसान सा बेटा सवाल, और उससे बेटा हम Newton's law on motion लगाना सीखेंगे ऑन system, और उसके बाद तो बेटा हम थोड़ा सा ना सिचुएशंस टफ टफ लेंगे और बड़े आराम से बड़े इत्मीनान से सारे के सारे काम हम निपटाएंगे यार, है ना, ठीक है। तो चलो मेरे बच्चों एक बड़ा छोटा सवाल बड़ा आपके पास ये फिक्स्ड सीलिंग, इससे बड़ा एक रस्सी बांध रखी बेटा, इस रस्सी से बड़ा तीन मंकी इस तरह से लटके पड़े, ठीक है ना। ये वाला मंकी बड़ा फाइव के जी का है, ये वाला बड़ा मंकी थ्री के जी का है, बड़ा ये वाला मंकी टू के जी का है, ठीक है ना। जैसे बड़ा मंकी लटक गया ना, अब यहां टेंशन, यहां टेंशन, यहां टेंशन सेम नहीं होगी, भले ही मासलेस हो, क्योंकि मंकीज जो है ना बड़ा वहां पर एक फ्रिक्शनल फोर्स लगा देंगे, ऐसे अपने हाथ से पकड़ेंगे ना तो बेटा ऐसे एक फ्रिक्शनल फोर्स लगा देंगे, वो बड़ा ऑफ कोर्स ऊपर वाले पॉइंट्स पर टेंशन हल्का सा बढ़ा देगी। तो यहां टेंशन, यहां टेंशन, यहां टेंशन बड़ा बराबर ऐसा जरूरी नहीं है। ये जो मंकी वन है बड़ा इसका एक्सेलरेशन है ऊपर की तरफ one metre per second square. इस सेकंड मंकी का बड़ा एक्सेलरेशन है नीचे की तरफ 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इस थर्ड मंकी का एक्सेलरेशन है बड़ा ऊपर की तरफ 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है ना। इस मंकी के ऊपर बेटा मैंने कोई पॉइंट ले रखा है, लेट्स बेटा पॉइंट ए। मेरा सवाल है find tension in string at point A. मैं बेटा इस बात को क्लियर कर दूं कि अगर हम Newton's law of motion system पे ना लगाएं तब भी बेटा हम ए पॉइंट पर टेंशन निकाल सकते हैं। कैसे? कि पहले इस बालक की एफबीडी बनाऊंगा, ठीक है ना, इस पर नीचे की तरफ एम जी, बेटा नीचे वाली रस्सी तो स्लैक हो जाएगी, उसकी टेंशन जीरो, ऊपर की तरफ tension T one, T one minus twenty is equals to mass into acceleration. जो टेंशन यहाँ बड़ा वही यहाँ वही यहाँ। फिर इस बालक पर बेटा अगेन दो फोर्स टेंशन की, यहाँ पर टी टू यहाँ पर टी वन, दोनों बराबर नहीं है कि बेटा बीच में बालक ने, सॉरी बालक ने नहीं बेटा बंदर ने ऐसे हाथ पकड़ रखा है और हाथ से बेटा इस रस्सी को पकड़ रखा है, तो ऊपर वाले पॉइंट पर और नीचे वाले पॉइंट टेंशन बराबर होना जरूरी नहीं है। तो ऊपर टी टू आ जाएगा, नीचे टी वन आ जाएगा, नीचे थर्टी आ जाएगा। फिर मैं बोलूंगा कि thirty plus T two minus T one must be equals to mass into acceleration, तो यहाँ पर टेंशन आ जाएगी। फिर यहाँ जो एक्सेलरेशन बढ़ा उस यहाँ पर जो टेंशन उसको टी थ्री लिख देंगे। फिर बोलूंगा कि ऊपर टी थ्री है नीचे टी टू है, T three minus T two minus fifty must be equals to mass into acceleration. तीन बार न्यूटन्स लो, पहले वाले से टी वन आएगा, दूसरे से टी टू आएगा, फिर जाके टी थ्री आएगा। तीन स्टेप के बाद अपना आंसर आएगा। सर मुझे तो एक स्टेप में आंसर चाहिए। बड़ा एक स्टेप में अगर चाहिए तो ना तो बड़ा दो केजी वाले मंकी की एफबीडी बना, ना तीन केजी वाले की, ना पांच केजी वाले की, बल्कि एफबीडी बना पूरे system की। सर पूरे system की बनाने से भी सर यहां पर जो टी वन लग रहा है, यहां पर जो टी वन लग रहा है सर ये कैसे पता लगाओगे? बड़ा इसकी जरूरत ही नहीं है। ये टी वन जो इस पर ऊपर लग रहा है बड़ा इस पर नीचे लग रहा है, और ये दोनों system के पार्ट हैं, बड़ा ये टी वन कैंसिल हो जाएगा। सर ये वाला टी टू कहां से लाओगे? बड़ा इस मंकी पर जो टी टू ऊपर लग रहा है बड़ा वही इस मंकी पर नीचे लग रहा है, बड़ा ही निपट जाएगा। सिर्फ और सिर्फ बड़ा रस्सी ऊपर की तरफ यहां पर किसी न किसी फोर्स से खींच रही होगी, बड़ा मैं उसको टी ए बोल देता हूं, बड़ा वो मुझे टी ए निकाल। ये टी टू लिखने की जरूरत नहीं है, ये टी वन लिखने की जरूरत नहीं है। अब बड़ा देखना कौन से कौन से फोर्स हैं। नीचे की तरफ पचास न्यूटन, नीचे की तरफ थर्टी न्यूटन, नीचे की तरफ ट्वेंटी न्यूटन। इस पूरे के पूरे system पर ऊपर की तरफ जो फोर्स बड़ा वो लिखो। बेटा मैं किस पर न्यूटन से लगा रहा हूं? इस पर नहीं, इस पर नहीं, इस पर नहीं, पूरे system पर। सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेस देखने हैं। एक्सटर्नल फोर्स है टी ए, Minus fifty, minus thirty, minus twenty. This is the external force and this external force is always, बड़ा फोर्स इधर लिखा है ऊपर, तो एक्सेलरेशन भी ऊपर। That is equals to, you know it very well, M one A one plus M two A two plus M three A three. बेटा मैंने Newton's law on motion लगाया ऊपर की तरफ, तो ऊपर वाले फोर्स को बड़ा पॉजिटिव लिखा है, नीचे वाले बड़ा फोर्स को नेगेटिव लिखा है। तो ऊपर की तरफ बड़ा plus X M one A one, पाँच के जी वाले का एक्सेलरेशन वन, तीन के जी वाले का एक्सेलरेशन माइनस दो, और बेटा इस दो के जी वाले का एक्सेलरेशन वन। बेटा माइनस टू क्यों लिखा बेटा पता है ना, क्योंकि बेटा ऊपर प्लस और नीचे माइनस है। हमारे पास आ गया tension at point A is equals to, बड़ा उधर गया तो हंड्रेड तो बड़ा ये आ गया, plus five minus six plus two. बड़ा मेरे ख्याल से टेंशन एट ए पॉइंट आ गई एक सौ एक न्यूटन। बड़ा ही हमारा आंसर आ गया। तो system पर बड़ा हम बड़े आराम से इस तरह से Newton's law on motion लगा सकते हैं और बड़े आराम से बड़े इस तरह से हम आंसर्स निकाल सकते हैं। I hope you get the point. आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट इज, अब ये तो बड़ा सिर्फ और सिर्फ हमने किस तरह से न्यूटन्स लॉ लगाना है वो सीखा है system पर। अब सिचुएशंस बड़ा और टफ हो सकती हैं और जैसे बड़ा सिचुएशंस टफ होंगी हमें थोड़ा और बेटर सोचना पड़ेगा और दिमाग लगाना पड़ेगा। लगाते हैं बेटा। चलिए बच्चों सवाल, अच्छा सवाल है बेटा। ये हॉरिजॉन्टल सरफेस बड़ा स्मूथ है, किसी प्रकार की बड़ा कोई फ्रिक्शन फ्रिक्शन नहीं है। इस स्मूथ सरफेस पर बड़ा ये एक ब्लॉक है, बड़ा वेज है, इससे बड़ा मैंने ए बोल दिया है और इसका मास बड़ा स्मॉल है। फेयर इनफ। इस पर बड़ा एक दूसरा ब्लॉक है ऐसे, इसका बी, इसका मास एम। ये जो एंगल है this angle is your theta. ये जो ब्लॉक ए है बड़ा ये फ्री टू मूव है, मतलब चल सकता है, और किधर चलेगा ये शायद आपने सोच लिया होगा। बेटा नीचे एम जी ऊपर नॉर्मल, ठीक है। बी वाला ब्लॉक नॉर्मल लगाएगा ऐसे, उसका एक कंपोनेंट आएगा ऐसे, उसके कारण बेटा ये वाला ब्लॉक जाएगा ऐसे। तो इस ब्लॉक ए का एक्सेलरेशन आएगा इस तरफ, लेट्स बेटा एक्सेलरेशन इज ए, लेट्स बेटा एक्सेलरेशन इज ए, ठीक है ना।
बी वाले ब्लॉक की बात करते हैं बेटा, बी वाले ब्लॉक की बात करते हैं, बी वाला ब्लॉक किधर जाएगा। हम जानते हैं, मैंने आपको सिखा रखा है कि बी वाला जो ब्लॉक है ना wedge constraint में, उसके लिए मैंने आपको सिखा रखा है कि ए के रेस्पेक्ट में बी का, ग्राउंड के रेस्पेक्ट में नहीं बेटा, ए के रेस्पेक्ट में बी का एक्सेलरेशन सिर्फ और सिर्फ कॉमन सरफेस के अलोंग हो सकता है। This is your common surface. It means that कि ए के रेस्पेक्ट में बी के पास एक्सेलरेशन हो सकता है सिर्फ और सिर्फ ऐसे। This is B. This is not the acceleration of block B with respect to ground. This is acceleration of block B with respect to A. Sir ground के रेस्पेक्ट में एक्सेलरेशन क्या होगा सिखाता हूं बेटा, अगर आपको नहीं आता तो सुनना बेटा, छोटा सा पॉइंट है। Acceleration of B with respect to A is acceleration of B minus acceleration of A. इसको इधर ले आओ, आप कह सकते हो कि acceleration of B is equals to acceleration of B with respect to A plus acceleration of. सुनना बेटा, अगर आपको बेटा बी का एक्सेलरेशन निकालना है ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, तो बी का एक्सेलरेशन जो आपने ए के रेस्पेक्ट में निकाला है उसके अंदर ए के एक्सेलरेशन को ऐड कर दो। ए का एक्सेलरेशन है इस तरफ ए, उसके अंदर ए की एक्सेलरेशन को ऐड कर दो। ए का एक्सेलरेशन है सामने की तरफ ए, ये ले बेटा। तो जो बी का एक्सेलरेशन है वो बी का एक्सेलरेशन जो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में है वो इस ए और बी का रिजल्टेंट है, रिजल्टेंट है। And by geometry you can say कि if this angle is theta, बेटा this angle also comes out theta. ये बेटा मैंने इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग एक लाइन खींच दी है, बेटा this angle also comes out theta. So the net acceleration of block B with respect to ground is of course इस ए और बी का रिजल्टेंट। ये वाला बेटा अगर angle pi minus theta, that is root of A square plus B square plus two A B cos of pi minus theta, वो हम निकाल लेंगे, चिंता मत करना। मैं फिर से इस बात को रिपीट करता हूं, ए वाला ब्लॉक जैसे ही छोड़ोगे बेटा फ्री टू मूव है, तो ए वाला ब्लॉक जाएगा राइट में। हमें wedge constraint से पता है कि इसके रेस्पेक्ट में बी वाला ब्लॉक या तो सरफेस के अलोंग यूं जा सकता है या फिर सरफेस के अलोंग यूं जा सकता है। आप बोलोगे सर ग्रेविटी की वजह से तो नीचे आएगा, लेकिन नीचे की तरफ ये जो बी एक्सेलरेशन आया ग्राउंड के रेस्पेक्ट में नहीं है, ए के रेस्पेक्ट में है। ए खुद जा रहा है इस तरफ ए से, तो इसका जो एक्सेलरेशन आएगा वो इस तरफ ए और इस तरफ बी, ऐसा है। और रिजल्टेंट इन दोनों का सम, सम बेटा ऑफ कोर्स अपन निकाल लेंगे, निकाल। चलिए बेटा, ये तो मैंने सिर्फ और सिर्फ डायग्राम बनाया, सवाल तो मैंने लिखा भी नहीं है। एक्चुअल सवाल थोड़ा बहुत देर बाद में आएगा, एक्चुअल सवाल बड़ा बहुत देर बाद में आएगा। मैं बीच में बेटा ऐसे ही ना कुछ बातें पूछ रहा हूं, जो बात पूछूं सिर्फ वही करना और कुछ मत करना, जो कहूं बेटा वही करना।
Draw FBD of block A and block B. Block A की एफबीडी बनाओ, ब्लॉक बी की एफबीडी बनाओ, बस इतना सा काम करो। अभी बनाते हैं ब्लॉक ए, ये रहा ब्लॉक ए। ब्लॉक ए पर सबसे पहले नीचे की तरफ एमजी, जमीन का नॉर्मल एन डैश, बी वाला ब्लॉक नॉर्मल लगाएगा ऐसे, बी वाला ब्लॉक बड़ा नॉर्मल लगाएगा ऐसे। बड़ा एंगल वैंगल मैं आपको कितनी बार बता चुका हूं यार, बड़ा ये वाला एंगल थीटा तो ये वाला एंगल भी तो थीटा। एन के बड़ा दो कंपोनेंट आएंगे, एन कॉस थीटा इधर की तरफ, एन साइन थीटा इस तरफ। तो आप कह पाओगे कि इस तरफ आएगा एन साइन थीटा और नीचे की तरफ आएगा एन कॉस थीटा। हम जानते हैं बेटा वर्टिकल डायरेक्शन में तो ये ब्लॉक बड़ा मूव कर नहीं सकता, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मूव करेगा, और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मूव कराने की जिम्मेदारी भी किसकी होगी, तो आप बोलोगे सर एन साइन थीटा की वजह से होगी। मन कर रहा होगा न्यूटन से लगाने का, बेटा लगाएंगे। अभी तक बेटा सिर्फ और सिर्फ एफबीडी बनाने के लिए कहा गया, अगला सवाल बेटा वही आएगा, ठीक। बी वाला ब्लॉक बेटा, बी वाले ब्लॉक की एफबीडी सबसे पहले बेटा नीचे की तरफ एमजी, जो नॉर्मल इस पर ऐसे, वो नॉर्मल इस पर ऐसे, ये वाला एंगल थीटा। एक्सेलरेशन कैसे है बेटा, एक्सेलरेशन दिखा दो। एक्सेलरेशन है इस तरफ तो ए और इस तरफ बी। एंगल वैंगल और दिखाना थोड़ा वो दिखा दो, ये वाला एंगल थीटा, ये वाला एंगल भी थीटा, ठीक है ना। मेरा एम बेटा कोई आंसर वांसर निकालना नहीं, मैं पहले बोलता हूँ, सवाल तो पूछा ही नहीं मैंने, है ना, अभी तक जो एक्चुअल सवाल होता है बेटा पूछा ही नहीं मैंने। मेरा एम है आप लोगों को न्यूटन्स लॉ सिखाना, थोड़ा मैं जो कहूँ ना तुम तो वो करो। बेटा पहला है apply Newton's law on block A in horizontal and vertical direction. बस इतना काम का है। ब्लॉक ए पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में न्यूटन्स लगाओ, वेरी इजी। ब्लॉक ए पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक फोर्स है, that is N sine theta, that must be equals to mass into acceleration. बड़ा मास इसका स्मॉल एम ही है। सो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इक्वेशन कितने प्यार से आ गई बेटा, that is N sine theta, that should be equals to M. Fair enough. Vertical direction, वर्टिकल डायरेक्शन में हम जानते हैं बेटा ब्लॉक ए जो है मूव कर ही नहीं सकता, ना ऊपर जा सकता ना नीचे जा सकता है। तो ऊपर का फोर्स बराबर नीचे का फोर्स, ऊपर है जमीन का एन डैश, नीचे है बेटा N cos theta plus M G. हमारे पास आ गया N dash should be equal to N cos theta plus M G. This is my equation number 2। Fair enough. अगला सवाल बेटा, बेटा मैंने कहा ना काम क्या सीख रहे हैं, न्यूटन्स लॉ लगाना, सवाल वाल होते रहेंगे। Apply Newton's law on block B along, बेटा चार तरफ पूछ रहा हूं, चार तरफ न्यूटन्स लॉ पूछ रहा हूं तुम लोगों से, बेटा चार तरफ न्यूटन्स लॉ लगाओ। बेटा पहला है हॉरिजॉन्टल, दूसरा है वर्टिकल, तीसरा है अलोंग इंक्लाइन प्लेन, चौथा है perpendicular to incline plane. Horizontal लगाते हैं बेटा, लगाते हैं। नीचे mg है, ऐसे n है। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मुझे तो सिर्फ और सिर्फ एक कंपोनेंट नजर आ रहा है, किसका? mg तो वर्टिकल है, उसका तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आ ही नहीं सकता। नॉर्मल का एक कंपोनेंट आ सकता है, हॉरिजॉन्टल बेटा कौन सा? n का साइन थीटा। n के दो कंपोनेंट आएंगे, वर्टिकल में n cos theta, हॉरिजॉन्टल में n sin थीटा। तो इस तरफ बेटा कोई ना कोई फोर्स है और वो फोर्स है n का साइन थीटा, एंड n का sine theta must be equals to mass into इस ब्लॉक का इस तरफ एक्सेलरेशन। मुझे हर तरफ क्या एक्सेलरेशन में इंटरेस्ट ही नहीं है, मुझे इंटरेस्ट किसमें, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स लिखा है तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के एक्सेलरेशन में ही इंटरेस्ट है। आराम से देख के बताओ कि इस ब्लॉक के पास इस तरफ कितना एक्सेलरेशन है। तो मेरे बच्चे बोले सर बी का इधर कंपोनेंट आएगा बी कॉस थीटा, इधर की तरफ है ए, इधर है बी कॉस थीटा, इधर है ए, एन का इधर कंपोनेंट आया एन साइन थीटा। तो हम बड़े आराम से कह सकते हैं, मैं एक अलग डायग्राम बना लूं बेटा, एक अलग डायग्राम बना लूं ऐसे कंपोनेंट दिखाते हुए, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल वाले कंपोनेंट दिखाते हुए। ये मेरे कम से कम इन दोनों में तो काम आएगा ही। तो बेटा मैं एक डायग्राम और बना देता हूं बी वाले ब्लॉक का। It is something like this. ये बड़ा ब्लॉक बी, इसके दो फोर्स, एन के बेटा दो कंपोनेंट, ऐसे एन कॉस थीटा, इधर की तरफ एन साइन थीटा। एम जी बेटा वर्टिकल है, उसका कोई कंपोनेंट हॉरिजॉन्टल में आएगा नहीं। और बताओ बेटा बी के दो कंपोनेंट आएंगे, बड़ा देखना बी का इधर की तरफ कंपोनेंट आएगा बी कॉस थीटा, बी का नीचे की तरफ कंपोनेंट आएगा B sine theta. Acceleration A जो है बेटा वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन वाला, ये लो बेटा, हमें पता है कि हमें इस ब्लॉक पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में Newton's law of motion लगाना है। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में सिर्फ और सिर्फ न्यूटन का, सो बेटा नॉर्मल का एक कंपोनेंट है n sine theta, and that n sine theta must be equals to mass into इस तरफ एक्सेलरेशन। बस जिस तरफ फोर्स उस तरफ एक्सेलरेशन। इस तरफ बेटा मेरे ख्याल से एक्सेलरेशन आ गया b cos theta minus a, b cos theta इस तरफ, ए इस तरफ, तो इस तरफ नेट एक्सेलरेशन आ गया b cos theta minus a। तो आप बड़े आराम से कह सकते हो कि that is sir b cos theta minus a। चलिए बेटा हो गया अपना काम। सर इसी ब्लॉक पर आपने वर्टिकल में लिखने के लिए कहा है, बेटा लिख लो वर्टिकल में क्या कहानी है। ऊपर एन कॉस है, नीचे एम जी है, और नीचे की तरफ एक्सेलरेशन है बी साइन थीटा। बेटा एक्सेलरेशन नीचे तो नेट फोर्स भी तो नीचे, कितना बेटा m g minus N cos theta. तो बड़े आराम से आप कह सकते हो कि m g minus N cos theta that must be equals to mass into नीचे की तरफ एक्सेलरेशन। बेटा नीचे की तरफ acceleration is b sine theta. ले बेटा ये अगली इक्वेशन बता दी बेटा अपन ने, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा मुझे Newton's law of motion लगाना अलोंग इंक्लाइंड प्लेन और परपेंडिकुलर टू इंक्लाइंड प्लेन बनाते हैं। बेटा कोई बहुत बड़ा टास्क तो है नहीं बेटा, आगे मुझे जगह चाहिए थोड़ी सी, मैं इसे मिटा रहा हूं। बेटा देखना उस ब्लॉक को, बेटा वापस से बी वाले ब्लॉक को देखो, बी वाले ब्लॉक को अगर देखें नॉर्मल को बड़ा छेड़ने की जरूरत ही नहीं है, वो पहले बड़ा इंक्लाइंड प्लेन के परपेंडिकुलर है, उसका इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग कोई कंपोनेंट आएगा ही नहीं। हाँ एम जी के जरूर आएंगे बेटा, एम जी के जरूर आएंगे। You know it very well कि बेटा ये वाला एंगल थीटा, ये 90 माइनस थीटा, बेटा वापस से कितना थीटा, एम जी के दो कंपोनेंट, इधर वाला एम जी कॉस थीटा बेटा, इधर वाला एम जी साइन थीटा। तो बेटा इधर की तरफ आएगा एम जी साइन थीटा, बेटा याद भी रखते हो आप ये वाली बात, तो इधर आएगा m g cos theta along inclined plane m g sine theta, perpendicular inclined plane m g cos theta. रही बात बेटा एक्सेलरेशन की, हम जानते हैं कि इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग तो एक्सेलरेशन है बी। बेटा ए देखना, अब आप Newton's law of motion किस तरफ लगाना चाह रहे हो, इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग और इंक्लाइंड प्लेन के परपेंडिकुलर, तो एक्सेलरेशन भी किस तरफ लेने, इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग और इंक्लाइंड प्लेन के परपेंडिकुलर। बेटा देखना ए के दो कंपोनेंट आएंगे, ए कॉस आएगा इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग और ए साइन थीटा आएगा इंक्लाइंड प्लेन के परपेंडिकुलर। तो आप कह सकते हो कि सर ए के दो component, that is A cos theta ऐसे और ए का साइन थीटा ऐसे।
एक का साइन। चलिए बेटा Newton's law of motion लगाते हैं। मैंने जानबूझ के सारे फोर्स और सारे एक्सेलरेशन जो है वो इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग और इंक्लाइंड प्लेन के परपेंडिकुलर दिखा दिए, क्योंकि सवाल ही बेटा ये है कि इंक्लाइंड प्लेन के along Newton's law of motion लगाओ तो बेटा कौन से कौन से फोर्स में इंटरेस्ट है जो इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग है, कौन से कौन से एक्सेलरेशन में इंटरेस्ट है जो इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग है। तो जानबूझ के मैंने सारे कंपोनेंट वंपोनेंट लेके बेटा तैयार बैठे हैं अपन, कर देंगे, सब कर देंगे। इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग इकलौता फोर्स है एम जी साइन थीटा, इकलौता। और आप कहोगे sir this m g sine theta must be equals to mass into इस तरफ एक्सेलरेशन। बेटा जरा ध्यान से देखो इस तरफ एक्सेलरेशन कितना है, इस तरफ एक्सेलरेशन है b minus a cos theta. बेटा इस तरफ नेट फोर्स है, इस तरफ तो एक्सेलरेशन भी इस तरफ, तो b minus a cos theta, b इस तरफ a cos theta इस तरफ, तो इस तरफ एक्सेलरेशन आ गया b minus a cos theta. बढ़िया। अगला है perpendicular inclined plane, incline plane के परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन है इस तरफ, कितना बेटा ए साइन थीटा, तो फोर्स भी आना चाहिए इस तरफ, तो पक्की बात है कि एम जी कॉस थीटा बड़ा है और नॉर्मल छोटा है। और इस तरफ आप बड़े आराम से बोलोगे कि sir m g cos theta minus normal must be equals to mass into इस तरफ एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई है ए साइन थीटा। हमने अभी तक तो है ना Newton's law of motion on system तो लगाया नहीं है, अभी तक तो सिर्फ और सिर्फ ब्लॉक ए और ब्लॉक बी पर Newton's law of motion लगा रहे हैं बंदो, और छह इक्वेशन इकट्ठी कर रखी है अपन ने, one two three four five six, छह इक्वेशन लेके बैठे हैं। अननोन काउंट काउंट करो, ए एन एन डैश और बी, अननोन कितने हैं चार, इक्वेशन कितने लेके बैठे हैं छह, आराम से सोल्व हो जाएंगे। चार अननोन को सॉल्व करने तो चार इक्वेशन काफी होती है, हम तो छह लिख के बैठे हैं। हम जो चीज चाहे वो निकाल सकते हैं, ए निकाल सकते हैं, बी निकाल सकते हैं, एन निकाल सकते हैं, एन डैश निकाल सकते हैं, सब निकाल सकते हैं। लेकिन आप बोलोगे सर हेडिंग तो अपन ने Newton's law of motion on system लगा रखी है। हाँ बेटा बिल्कुल लगा रखी है सर, वो तो लगाया नहीं है पता Newton's law of motion, लगाएंगे अभी लगाएंगे बेटा, तो सिखा रहा हूँ कि Newton's law of motion ऐसे ऐसे बेटा आप हर ब्लॉक पर बड़े आराम से लगा सकते हो। चलिए बेटा हमारा एक्चुअल सवाल तो बेटा अब आएगा, हमारा बेटा एक्चुअल सवाल तो अब आएगा। चलिए बेटा एक छोटी सी बात और, फिर बेटा उसके बाद आखिरी वाला अपना सवाल पूछता हूं, ठीक है। हम बेटा छह इक्वेशन लिख के बैठे हैं, सिक्स इक्वेशंस लिख के बैठे हैं। अब मैं तुमसे पूछ रहा हूं बेटा draw F B D of not A not B बल्कि A plus B and Apply Newton's law on A plus B in vertical and horizontal. बड़ा अपन ने तो बहुत ही मचा रखी है, छह इक्वेशन तो पहले से लिख के बैठे हैं, अपन दो इक्वेशन और लिखने के मूड में आठ इक्वेशन लिख के बैठे हैं। सवाल तो बोला ही नहीं अभी तक अपन ने कि बेटा ए निकालो, बी निकालो, एन निकालो, एन डैश निकालो, वो तो बोला ही नहीं। इक्वेशन लिखना सीख रहे हैं अपन तो। चलो सीखते हैं। पहले बेटा ए प्लस बी की एफ बी डी बनाओ, अभी बनाते हैं, बनी बनाई है बेटा वैसे तो यार, है ना, कोई खास ऐसी दिक्कत आएगी नहीं। ए प्लस बी की एफ बी डी तो बड़ा बहुत आसानी से बन जाएगी यार, है ना। ठीक है बेटा, इसके पास एक्सेलरेशन बेटा इस तरफ बी था। चलो बेटा ए प्लस बी की एफ बी डी बहुत आसान। सबसे पहले बेटा इसको अर्थ पुल कर रही है नीचे की तरफ एम जी से, इसको अर्थ पुल कर रही है नीचे की तरफ एम जी से, जमीन ऊपर की तरफ पुश कर रही है एन डैश से, एंड दैट्स इट। सिर्फ तीन फोर्स है पूरे system पर, सिर्फ तीन फोर्स दिखाने की जरूरत है और कोई फोर्स दिखाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। सर ये वाला नॉर्मल क्यों नहीं दिखा रहे आप? ए ने बी पर लगाया, बी ने ए पर लगाया। अब ऐसा तो है नहीं कि मैं ए की एफबीडी बना रहा हूं, ऐसा तो है नहीं कि मैं बी की एफबीडी बना रहा हूं, मैं एफबीडी बना रहा हूं ए प्लस बी की, और ए प्लस बी की बना रहा हूं तो जो नॉर्मल इस पर लगा है और जो नॉर्मल इस पर लगा है वो थोड़ा पेयर बनाकर क्या हो गया है, कैंसिल। वो तो इंटरनल फोर्स है, इंटरनल फोर्स दिखाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। बन गई एफबीडी, मचा दी बन। वर्टिकल डायरेक्शन में इक्वेशन लगाओ, बोल रखा है कि वर्टिकल डायरेक्शन में न्यूटन से लगाओ, ए पर नहीं, बी पर नहीं, ए प्लस बी पर। अभी लगाते हैं। वर्टिकल डायरेक्शन में system पर कौन से कौन से फोर्स हैं, M G, M G, N dash. नीचे की तरफ नेट फोर्स है M G, M G minus N dash. लिखाओ बेटा two M G minus N dash that is equals to mass into acceleration plus mass into acceleration. आराम आराम से, इसका मास इंटू इसका एक्सेलरेशन। सर Newtons लॉ तो सर आप वर्टिकल डायरेक्शन में लगा रहे हो, हाँ बेटा, तो एक्सेलरेशन भी कौन सा, वर्टिकल में। जरा देखो बेटा, ये ए तो हॉरिजॉन्टल में है, इसका कोई कंपोनेंट वर्टिकल में नहीं आएगा। सर ये बी इसका आएगा, बी का कॉस थीटा इस तरफ दिखा चुका हूं, बी का साइन थीटा इस तरफ, बढ़िया है। प्लस बड़ा फॉर्मूला याद है ना, F external equal to M one A one plus M two A two. अब इसका mass into acceleration, sir A लिख दूं? अरे नहीं यार, ये थोड़ी लिख देगा। तू न्यूटन लॉ किस तरफ लगा रहा है, वर्टिकल में, तो एक्सेलरेशन सिर्फ और सिर्फ किस तरफ लिख, वर्टिकल में। सर इस एम मास का तो वर्टिकल डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन ही नहीं है। अरे भाई एक्सेलरेशन नहीं तो जीरो लिख दे। बेटा समझ तो गया ना यार, न्यूटन लॉ तो मोशन लगा रहे हो वर्टिकल में, तो नेट फोर्स भी तो वर्टिकल में। बेटा this is my equation number seven.
बढ़िया। लास्ट इक्वेशन बड़ा पूरे system पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इक्वेशन लगाते हैं, लगाते हैं बेटा। हम जानते हैं करने वाले क्या बेटा, F external equals to M one A one plus M two A two, और काम ही क्या अपने पास। पूरे system पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कौन सा फोर्स है? अरे कोई फोर्स नहीं है, zero. M G vertical, M G vertical, N dash vertical, that is equals to M one A one plus M two A two. Simple लिखते हैं, मास इंटू इसका एक्सेलरेशन, Newton's लॉ किस तरफ है? हॉरिजॉन्टल में, तो बेटा एक्सेलरेशन भी हॉरिजॉन्टल में, इसका हॉरिजॉन्टल में एक्सेलरेशन है ए, सिर्फ ए नहीं बेटा, A minus B cos theta, A minus B cos theta. दूसरा काम स्मॉल एम इंटू इसका एक्सेलरेशन कितना है बेटा, this is my equation number eight. बेटा दोनों एक्सेलरेशन इस तरफ लिख दिया ना, ये आंसर है। एट इक्वेशंस एंड फोर अननोन्स, बड़े आराम से सॉल्व कर लेंगे। कोई सी बेटा चार इक्वेशन पकड़ो, सॉल्व कर लो, आंसर निकाल सकते हैं। ए निकालना चाहो ए निकालो, बी निकालना चाहो बी निकाल लो, एन निकालना चाहो एन निकालो, और एन डैश निकालना चाहो एन डैश निकालो। चलिए बेटा हम इक्वेशंस लिखना तो सीख गए, अब मैं चाहता हूं कि मेरे बच्चे ना इक्वेशन छांटना भी सीख जाएं कि आखिर मैं चूज कैसे करूं कि यार कौन सी इक्वेशन बेस्ट रहेगी सवाल सॉल्व करने के लिए। समझ रहे हो मेरी बात? आपको लिखना आ गई अच्छी बात है बेटा, लिखने के अलावा हमें क्या करना है, छांटना है, अभी छांट लेंगे। बड़ा सवाल है फाइंड एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक्स, ये हमारा एक्चुअल सवाल है बेटा। हम बहुत देर से बेटा बीटिंग अराउंड द बुशेस कर रहे थे, एक्चुअल सवाल बेटा ये है find acceleration of the blocks. दोनों ब्लॉक के एक्सेलरेशन निकालने हैं, तो मुझे ए और बी निकालने हैं। तुमको सर कि आठ इक्वेशन लिख रखी थी, ए और बी निकालना कौन सा मुश्किल है? हाँ बिल्कुल, लेकिन मैं कहता हूं बेटा तुम फिर से बिल्कुल स्टार्ट से सोचो, स्क्रैच से सोचो, ए और बी कितने अननोन है? आप बोलो सर दो, तो कम से कम कितने इक्वेशन चाहिए? दो। इक्वेशन ऐसी चूज करो कि ये एन डैश ना आए, ये जो बीच में एन लग रहा था वो ना आए, क्योंकि अगर एक बार एन डैश और एन आ गया फिर दो अननोन नहीं रहेंगे, फिर तीन अननोन बन जाएंगे, ए बी और एन। फिर कितने इक्वेशन चाहिए होगी? तीन। समझ रहे हो सवाल, सवाल का न्यूमेरिकली सोचने का तरीका क्या हुआ? भाई मैंने तुमसे पूछा बताओ ए और बी कितना है, तो आप बोलो सर ए और बी निकालने के लिए तो दो अननोन है, तो दो इक्वेशन चाहिए। सर दो इक्वेशन के लिए इक्वेशंस इस तरह से बनाऊंगा कि एन और एन डैश ना आए, क्योंकि अगर एन और एन डैश आ गए तो एक अननोन और बढ़ गया। हालांकि हम उसको भी सॉल्व कर सकते हैं, कितनी इक्वेशन लेके बैठे हैं उसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन फिर अगेन इक्वेशन ज्यादा बनानी पड़ेंगी। हम मूड में हैं कि कम इक्वेशन से ही हमारी पार पड़ जाए, कम इक्वेशन से ही हमारी बढ़िया से बात बन जाए।
तो आप कह सकते हो कि सर ऐसे में ऐसे में ऐसे में ऐसे में क्या करें, ऐसी इक्वेशन लिखो कि एन ना आए। तो आप बोलोगे सर एन नहीं आएगा कब, ये वाला नॉर्मल नहीं आएगा कब, ये वाला नॉर्मल नहीं आएगा कब। ये वाला नॉर्मल तब नहीं आएगा जब न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन लगाओगे, इस पर नहीं, इस पर नहीं, पूरे system पर। किधर? वर्टिकल में लगाओगे तो एन डैश आ जाएगा, किधर लगाओ? हॉरिजॉन्टल में। तो सबसे पहला है Newton's law on system along horizontal. ऐसे हम इक्वेशन छांटेंगे, लिखना हमें आता है बेटा, बताओ पूरे system पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में नेट फोर्स कितना है? Zero. That must be equals to, बेटा इधर की तरफ प्लस बोल रहा हूं, M one A one plus M two A two, this is my equation number one. बड़ा दोनों गायब, मेरे पास आ गया two A is equals to B cos theta. This is my our basic पहली इक्वेशन बढ़ाइए। अगली इक्वेशन सर ए और बी में एक इक्वेशन और पता लग जाए बस मजा आ जाएगा। और ऐसी इक्वेशन छांटनी है कि एन ना आए, एन ना आए। तो मेरे पास प्लान है, मेरे पास प्लान है। इस पर अगर मैं इक्वेशन लिखूंगा ना बड़ा, फिर तो एन और एन डैश आएगा ही आएगा, क्योंकि इसका तो एक्सेलरेशन बेटा किसकी वजह से आया है, उस एन की वजह से आया, उस एन का साइन थीटा। मेरे पास प्लान ये कि बेटा इस ब्लॉक की एफबीडी बना, हालांकि बना चुके हैं, और इस पर तूने नोटिस किया होगा बेटा नॉर्मल जो आया था वो इंक्लाइंड प्लेन के परपेंडिकुलर आया था, ऐसे एम जी बेटा यूं था। दूसरा न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन लगा ब्लॉक बी पर, वर्टिकल नहीं बेटा एन का कंपोनेंट आ जाएगा, हॉरिजॉन्टल नहीं बेटा एन का कंपोनेंट आ जाएगा। ब्लॉक बी पर न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन लगा अलोंग द इंक्लाइन, और नॉर्मल का इस तरफ कोई कंपोनेंट तो आएगा ही नहीं, और आएगा नहीं तो बड़ा इक्वेशन में एन नहीं आएगा, एन नहीं आएगा तो बड़ा नया वेरिएबल नहीं आएगा, और नया वेरिएबल नहीं आएगा तो दो ही इक्वेशन से हमारी पार पड़ जाएगी। तो आप कह सकते हो कि सर दूसरी इक्वेशन होगी on block B along inclined plane, and as you can see that equation बड़ा हम पहले भी लिख चुके हैं, फिर से लिख रहा हूं। इस पर बड़ा इस तरफ बड़ा तुम जानते हो mg के दो कंपोनेंट, इस तरफ mg cos theta, इस तरफ mg sin theta, तो इधर की तरफ इकलौता फोर्स है mg sin theta, and this mg sin theta must be equal to mass into इस तरफ एक्सेलरेशन। बड़ा जल्दी बोल, इस तरफ एक्सेलरेशन कितना है बड़ा, सिर्फ b मत बोल देना, b है इस तरफ और a cos theta है इस तरफ, तो इस तरफ नेट एक्सेलरेशन आ गया है b minus a cos theta, बड़ा that is b minus a cos theta.
एम से एम कैंसिल हो गया, दूसरी इक्वेशन आ गई है b minus a cos theta is equals to g sine theta. ले बेटा अपन ने सबसे कम इक्वेशन से मचा दी है। आठ इक्वेशन चार वेरिएबल भी सोल्व करते तब भी ए और बी आते तो यही ना, लेकिन ये इस तरह से सोचने से हमने इक्वेशन बनाना ही नहीं, इक्वेशन को छांटना भी सीखा कि कैसे कौन से दो इक्वेशन मेरे लिए सबसे बेस्ट है। कोई बच्चा अगर ऐसे नहीं छांट पा रहा, नहीं सोच पा रहा, कोई बात नहीं बेटा, मैं दो इक्वेशन से काम चलाया, हो सकता है कि बेटा तू तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल सोल्व करे, आंसर तेरा भी वही आएगा। बस मैंने छांटने से, मैंने इक्वेशन सारी लिखी ना यार, मैंने इक्वेशन सारी लिखी है, ऐसा नहीं कि बेटा सिर्फ दो ही लिखी है, लिखी तो सारी आठ होती। मैंने फिर बताया है, सिखाया है कि कैसे छांटना है बेटा, कैसे छांटना है। तो चलिए बेटा दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, अब थोड़ा सोल्व हो जाएंगे। बेटा लिख दो, हाँ बेटा क्या लिखूं बेटा, b minus a cos theta. बेटा ए को क्या लिख सकता हूं, ए को बेटा लिख सकता हूं b cos theta upon two into cos theta should be equal to g sin theta. बेटा b बाहर निकाल लो, one minus cos square theta upon two should be equal to g sin theta. That gives me b two minus cos square theta upon two is equals to g sin theta. बड़ा b की वैल्यू आ गई, that is two g sin theta upon two minus cos square theta. बड़ा ऐसे ऐसे भी लिख सकते हो, that is two g sin theta upon बड़ा टू माइनस बड़ा cos square theta is one minus, that is बड़ा one minus sine two minus one is बड़ा one plus sine square theta. ये बड़ा बी की वैल्यू आ गई, बड़ा बी की वैल्यू भी आ गई, थोड़ा ए कितना आ गया, बड़ा ए कितना आ गया, रखना बड़ा इस बी को, बड़ा ए की वैल्यू आ गई है, बी का बड़ा कॉस थीटा, बड़ा बी का कॉस थीटा अपॉन टू, थोड़ा मेरे ख्याल से आ गया g sine theta cos theta upon one plus sine square theta. ये बड़ा ए और बी आ गए, ये बड़ा ए और बी आ गए। बड़ा हमसे पूछा गया कि बड़ा ब्लॉक ए का एक्सेलरेशन बताओ, वेरी इजी। ब्लॉक ए का एक्सेलरेशन तो कुछ खास बड़ा सोचने की जरूरत ही नहीं है, ए ही है तो आप कह सकते हो कि सर ए आंसर है। आई कैप जे कैप में लिखना चाहो थोड़ा इधर आई कैप बोल दो, बड़ा इधर जे कैप बोल दो, तो आप कह सकते हो कि ए का एक्सेलरेशन आ गया A I cap. It means G sine theta cos theta upon one plus sine square theta i cap. ये बड़ा ए का एक्सेलरेशन। बी का एक्सेलरेशन लिखना बड़ा हल्का सा मुश्किल है, हल्का सा, ज़्यादा नहीं, क्योंकि बेटा बी का एक्सेलरेशन जानते हो, ये ए है, ये बी है, और रिजल्टेंट तो बड़ा यूं कहीं आएगा, root of A square plus B square plus two A B cos pi minus theta. इतने सारे पंगे में ना फंसना चाहो तो आप ऐसा बोल सकते हो कि सर इस तरफ है ए, इस तरफ है बी कॉस थीटा, तो इस तरफ एक्सेलरेशन आ गया A minus B cos theta i cap, A minus B cos theta i cap, और नीचे की तरफ आ गया B sine theta J cap. मैं बेटा लिख नहीं रहा, आपसे बड़ा वैल्यूज पटक देना, ए और बड़ा बी की वैल्यूज देना, बी का एक्सेलरेशन बड़ा बड़े आराम से लिख सकते हो। उठाना बेटा ए को रख देना यहाँ पर, बड़ा बी को उठा के यहाँ रख देना, बड़े आराम से आपके वापस बी का एक्सेलरेशन आ ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें। चलो बेटा मैं भी लिख ही देता हूँ, कौन सा कोई टाइम लग रहा है। चलो बेटा मैं भी लिख देता हूँ, चलिए बेटा मैं भी लिख देता हूँ। बी का एक्सेलरेशन आएगा A minus B cos theta. A कितना बेटा, ए है G sine theta cos theta upon one plus sine square theta minus B cos theta. बड़ा बी है इसका cos theta, that is I think two G sine theta cos theta upon बड़ा one plus sine square theta i cap minus B. अच्छा बड़ा बी तो बड़ा लिखना था, बड़ा बी कितना है ये रहा, two G sine square theta upon बड़ा one plus sine square theta J cap. बड़ा ऊपर वाला शायद वापस से बड़ा थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा, उसको आप लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो बेटा, minus G sine theta cos theta upon one plus sine square theta i cap minus two G sine square theta upon one plus sine square theta J cap. This is acceleration of block B.
ये बड़ा ब्लॉक बी का एक्सेलरेशन, बड़ा ब्लॉक बी का एक्सेलरेशन माइनस आई कैप में, मतलब बड़ा इधर की तरफ, और माइनस जे कैप में इधर की तरफ। थोड़ा बी वाले ब्लॉक का बड़ा एक्सेलरेशन इस तरफ नहीं आया, वो इस तरफ आया है। वो एक ही बात है बेटा, आपने तो सॉल्व किया, सॉल्व करने में नेगेटिव आ गया तो हम समझ गए कि इसका एक्सेलरेशन इस तरफ। वैसे बी वाले ब्लॉक का एक्सेलरेशन लेफ्ट तो बड़ा आना ही था, आना ही था, क्योंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में पूरे system पर कोई बड़ा फोर्स तो था नहीं, तो फोर्स नहीं था तो यार पक्की बात है कि कोई एक पार्टिकल का एक्सेलरेशन अगर लेफ्ट होगा तो किसी का एक्सेलरेशन राइट भी होगा, तो ऐसा गलत भी नहीं बेटा, बढ़िया तरीके से हम यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से हम बड़े आराम से सारे सारे एक्सेलरेशन लिख सकते हैं। अच्छा बेटा एक बात और, कोई मुझे बोलते हैं कि सर आप वो कह रहे थे ना बी का एक्सेलरेशन निकालने के लिए root of A square plus B square plus two A B cos pi minus theta, हाँ बेटा वैसे निकाल सकते हो। और अगर आप एक्सेलरेशन ऑफ बी का अगर मैग्नीट्यूड निकालना चाहो ना तो आप कह सकते हो कि उसका magnitude will be root of क्या बेटा, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, यहां से भी लिख सकते हो, ऐसे भी कह सकते हो। ये जो बेटा वैल्यू है वो, और हमने बेटा जो वैल्यू निकालनी थी ना वैसा वैसा root of A square plus B square plus two A B cos of pi minus theta, दोनों से बेटा बी के एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड सेम ही आएगा। वेक्टर फॉर्म में निकालने के बाद रूट ऑफ इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर कर दो, या फिर बेटा जी समझ ना तुम, या फिर बेटा ऐसे इसको निपटा दो, एक ही बात है बेटा, ठीक है। तो दोनों में से कोई सा काम कर लो, बड़ा बहुत इतना बड़ा काम है नहीं है, है ना। चलिए बेटा यार ये system ऑफ system पर Newton's law on motion का पहला सवाल है बेटा। ऐसे ही अपन दो तीन सवाल और भी करेंगे। मैंने इस सवाल में थोड़ा टाइम ज़्यादा लिया, लेकिन बेटा तो मेरे ख्याल से मेरे टाइम लेने के पीछे कारण समझ गए होंगे कि मैंने टाइम बेटा इसलिए, यार ये इक्वेशंस लिखना मेरे लिए कितना आसान काम था, लेकिन मैं अगर सीधी इक्वेशन लिखता तो हो सकता है कि आपको ऐसा लगता है कि सर क्या जादू कर रहे हैं ज़बरदस्ती, है ना। तो मैंने सारा पूरा एकदम पूरा बताया कि यार हर ब्लॉक की एफ बड़ी, हर ब्लॉक पर न्यूटन सब लिखना आता है, इनको ही क्यों छाटा, उसके पीछे बेटा अपने कारण भी बड़े आराम से देखा कि इनसे सवाल करना कितना आसान हो जाता है। तो बेटा आप शीट में system ऑफ पार्टिकल्स या बेटा Newton's laws of motion on system के सवाल एक बार मत करना, अगली क्लास में अपन इसके और आगे के सवाल टफ सवाल करेंगे, उसके बाद करेंगे, ठीक है। आप लोग बेटा तब तक है ना सेक्शन डी ई एफ जहां तक बेटा Spring balance और weighing machine के सवाल है ना वो सारे निपटा लो, एफ तक है बेटा वो सारे सारे निपटा लो, सेक्शन जी छोड़ दो, एक्सरसाइज वन पार्ट वन पार्ट टू का बड़ा सेक्शन ई तक सारा निपटा लो, वो बड़ा आसान आसान सा है, सिर्फ जी बचता है, जी भी है आसान बट बड़ा अपन थोड़ा सा और टफ निपटाएंगे, ठीक है। जी बेटा कल करना, ठीक।